हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का magnet brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। magnet brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर 12th class तक का सारा स्टडी मटेरियल बिल्कुल फ्री ऑनलाइन अवेलेबल करवाया जाता है। तो जैसा कि अब हम अपना आज से नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, वो है हमारा bhukamp vibhishika, जो हमारा कौन सा है, दशम पाठ। कौन सा है ये हमारा अध्याय 10, या कहें हम दशमः पाठ। चलिए, तो अब हम इसको जब पढ़ें उसके पहले इसका नाम समझ लेते हैं। क्या लिखा है, bhukamp vibhishika, भूकंप की विपत्ति। ठीक है, भूकंप के द्वारा आने वाली विपत्ति। अब भूकंप आपको पता ही होगा कि क्या होता है कि जब भू में कंपन शुरू हो जाए। भूकंप शब्द कैसे बनता है, भू का अर्थ होता है धरती, पृथ्वी, और उसमें कंप यानी कंपन पैदा होने लगे, हिलने लगे, कंपन पैदा होने लगता है। तो हम खुद देखें जब कोई चीज जैसे कंपती है तो ये हिल रहा है कि नहीं, कंपन का अर्थ होता है हिलना। जब धरती हिलने लगती है, हमारी पृथ्वी का जो धरातल होता है वो कंपित होने लगता है, कांपने लगता है, तो उसी को हम भूकंप कहते हैं। और उसके द्वारा जो विपत्ति आती है उसके बारे में हम इसको पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखिए पहले इसका हम क्या देख लेते हैं, पाठ का परिचय देख लेते हैं कि प्रस्तुत अयम पाठकः अस्माकं दिया, प्रस्तुत किया गया पाठ। अच्छा सुनिए, ये जो चीज है, ये जो इसका यहाँ पे ये जो अर्थ नहीं दिया हुआ है, ये एक तरह से एक सारांश है। ऐसा नहीं सोचना कि इसका अर्थ यहाँ लिखा हुआ है, ये हमारा एक क्या है, सारांश जैसा बता दिया गया है। ठीक है, अर्थ हम आपको समझा रहे हैं, अर्थ हम आपको उससे संबंधित बताते जाएंगे कि क्या इसका पाठ का परिचय है। कि प्रस्तुतो अयम पाठः, प्रस्तुत ये वाला पाठ अस्माकं वातावरणे, हमारे वातावरण में सम्य कह रहे सम्य भाव्यमान प्रकाशेषु। बोले क्या कह रहे हैं कि सम्य भाव यानी एक समान भाव के प्रकाशेषु अन्यतमा, ठीक है, सभी किन पर सभी बातों का समावेश करके, और क्या कह रहे हैं, बोले भूकंप से विभीषिकाम ध्योयति। क्या कह रहे हैं, भूकंप से, भूकंप की जो विपत्ति है, भूकंप के द्वारा आने वाली जो विपत्ति है उसको बताया जा रहा है। इस पाठ में सब तरफ की चीजों को बता के कह रहे हैं कि संभाव्यमान, संभावनाएं, संभाव्यमान प्रकाशेषु, सब जो संभावनाएं होती हैं किसकी, बोले भूकंप की, भूकंप विभीषिका से यानी भूकंप की जो विपत्ति है उससे उसकी जो संभावनाएं होती हैं उनको बताया जा रहा है। प्रकृतौ जायमानः आपदा, प्रकृति के द्वारा जायमान यानी उत्पन्न हुई आपदा जो होती हैं वो कैसी होती है? भयावह, भयावह प्रलयम, प्रलयकारी होती हैं, भयावह यानी भयानक होती हैं। समुद्यपाद मानव जीवनम संत्रासयन्ति, संत्रासयन्ति, और क्या कहती हैं कि जिसके उत्पन्न होने से मानव जीवन कैसा होता है? संतृप्त हो जाता है, यानी कैसा होता है? त्रासयन्ति, त्रसित हो जाता है, यानी कष्टकारक हो जाता है, उसका कैसा विपरीत प्रभाव मानव जीवन पर पड़ता है। ताभी तो भी कह रहे प्राणिनाम सुखमयम जीवनम दुखमयम संजाते, जिसकी वजह से जिसके द्वारा, ताभी शब्द है जिसके द्वारा प्राणियों का सुखमय जीवन दुखमयम संजाते, दुखमय में बदल जाता है। एतासु प्रमुखा संति, जिसमें से कौन कौन से प्रमुख हैं ऐसी प्राकृतिक आपदाएं? बोले संति झंझावातम, भूकंपनम, जलोप्लवम, अतिवृष्टि, अनावृष्टि, शिखास्खलम, भूविदारणम, ज्वालामुख विस्फोटदायः। अब जैसे झंझावात यानी तूफान, झंझावात का अर्थ क्या होता है? तूफान, बहुत अधिक तेजी से आने वाला तूफान। भूकंपन अभी भी आया था, आपने पढ़ा होगा आपने उड़ीसा के पास में, आपने कहा था कि कितना तेज तूफान आया था। फिर यहाँ पे महाराष्ट्र के पास भी आया, अम्फान भी आया, है ना। तो झंझावात किसको कहा जाता है? तूफान को। तूफान होना, भूकंप होना, जलोपप्लव यानी जल का उपप्लव यानी बाढ़ आ जाना, अतिवृष्टि बहुत अधिक बारिश होना, अनावृष्टि है ना, अतिवृष्टि और अनावृष्टि सूखा हो जाना, शिखास्खलन यानी शिखा यानी पर्वत में कहते हैं ना, पर्वत क्या लैंड स्लाइडिंग कहते हैं जिसको, कि धरती खिसक गई, या फिर कहेंगे कि जो शिखा पर्वत है, पर्वत खिसक जाते हैं, या पर्वत पे से क्या कि चोटियों पे से उनके पहाड़ टूट टूट कर गिरने लगते हैं, स्खलन हो जाता है मतलब खिसक जाते हैं। भूविदारणम यानी धरती फट जाती है, ज्वालामुख विस्फोटदाय और ज्वालामुखी का विस्फोट, ये सब चीजें कैसी हैं? प्राकृतिक आपदाएं हैं, प्रकृति के द्वारा है, मानवजन्य नहीं है, ये मानव ने पैदा नहीं की है, लेकिन ये किससे हुई है? प्रकृति के द्वारा पैदा हुई हैं भाई। लेकिन कुछ चीज़ें तो ऐसा है कि आजकल जो हमारी जीवन शैली हो गई है, जैसा कि हमारा पर्यावरण दूषित होता जा रहा है, कुछ चीज़ें तो सब प्रकृति में आप देख लो, ये सारी चीज़ें कुछ कुछ तो पैदा हमने ही खुद की हैं, है ना। अब आप देखो तो इतनी जो ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ना, गर्मी बढ़ना, ये हम जितने भी सुख साधन अपने प्रयोग करते जा रहे हैं, जैसे जैसे हमारी जीवन शैली अच्छी होती जा रही है, वैसे ही वैसे ही प्रकृति बिगड़ती जा रही है, प्रकृति का संतुलन बिगड़ रहा है, पेड़ों की अंधाधुंध कटाई हो रही है, लोगों को फर्नीचर बनाना है, फर्नीचर लगाने के लिए लकड़ियां की लकड़ियां कटती जा रही हैं, पेड़ के पेड़, जंगल के जंगल साफ हो गए। भाई प्रकृति का संतुलन तो बिगड़ेगा ना, और बिगड़ेगा तो फिर प्राकृतिक आपदाएं स्वाभाविक रूप से आएंगी ही, और फिर हमें उनके लिए भी तैयार रहना चाहिए, ठीक है, क्योंकि भाई कहीं ना कहीं हम लोग भी इसके लिए उत्तरदायी हैं। अत्र पाठे, इस यहाँ पाठ में भूकंप विषय चिंतनम विहितम, यहाँ पर भूकंप विषय पर चिंतन विहित किया गया है। यत जब, जैसे यत आपातकाले विपन्नाम त्यक्त्वा, के यत का अर्थ हुआ कि आपातकाल यानी आपातकाल में विपन्नताम यानी अपने अंदर के अंदर घबराहट को त्यक्त्वा त्याग कर साहसेन साहस के द्वारा यत्नम कुर्मः यत्न करना चाहिए। चेत दारुण विभीषिका संरचना भवान, तो जिससे हम क्या हो, इस जो दारुण यानी दुख देने वाली जो विभीषिका है, विपत्ति है, उससे संरक्षित हो। भाई आपदाएं आती हैं तो उसमें इस पाठ में ये बताया गया है, इस चीज़ के लिए थोड़ा सा हर एक की को सचेत किया गया है कि कोई भी प्राकृतिक आपदा जब आती है तो उसमें हमें अपना धैर्य भी नहीं खोना चाहिए, है ना, धैर्य नहीं खोना चाहिए, घबराना नहीं चाहिए, उसके लिए हमें धैर्य से काम करना चाहिए। अपने और अपने लोगों का जो जितना जीवन आप सुरक्षित कर पाओ उसको हमें सुरक्षित करना चाहिए, ठीक है। जैसे तो इस पाठ में किसके भूकंप के बारे में, विषय के बारे में इसमें चिंतन किया गया है, ठीक है। चलिए तो अब हम आगे चलते हैं, अब पाठ की शुरुआत कर लेते हैं। तो लिखा है एकोत्तर द्विसहस्त्र ख्रीष्टाब्दे, ख्रीष्टाब्दे यानी शताब्दी, कौन सी? एकोत्तर द्विसहस्त्र 2001, कौन सी? बोले द्विसहस्त्र एकोत्तर 2001 शताब्दे गणतंत्र दिवस पर्वणि, कौन सा? बोले 2001 ईस्वी वर्ष में, वर्ष 2001 में गणतंत्र दिवस पर्वणि यदा, यदा यानी जब गणतंत्र दिवस पर्व मनाया जा रहा था, समग्रम अपि भारत राष्ट्रम, समग्र यानी पूरा भारत राष्ट्र भी किसमें कह रहे हैं नृत्य, ये नृत्य नहीं है, नृत्य लिखा हुआ है, नृत्य गीत वादित्राणाम, नृत्य मतलब नाचने, गीत गाने, वादने बजाने, नाचने गाने बजाने में उल्लासे, इस उल्लास में खुशी में प्रसन्नता पूर्वक मग्नम आसीत यानी मग्न था। तदा तदात, ठीक है, कह रहे हैं तदा अस्माकम देव, क्या कह रहे हैं तभी तद अस्माकम एव, आकस्मात, सॉरी इसमें अस्माकम नहीं है, अस्माक सॉरी ये लिखा है तद आकस्मात एव, तभी अस्माक, आकस्मात मतलब अकस्मात से यानी अचानक से, एव एक क्या हुआ, गुर्जर राज्यम पर्याकुल। गुर्जर यानी गुर्जर राज्य किसको कहा जाता है, गुजरात को। गुर्जर राज्य किसको, किसके लिए कहा गया है, तभी कह रहे हैं अकस्मात, अचानक से ही, एव का अर्थ हुआ ही, अचानक से ही गुर्जर राज्य यानी गुजरात राज्य पर्याकुल, बोले पर्याकुल, चारों तरफ चारों ओर कैसा हो गया, आकुल हो गया, यानी कैसा हो गया, चारों तरफ से व्याकुल हो गया। विपर्यस्तम, अब कह रहे हैं विपर्यस्तम यानी अस्त व्यस्त, विपर्यस्त अस्त कैसा हो गया, अस्त व्यस्त। क्या कह रहे हैं, क्रंदन विकलम, क्रंदन यानी रोने चिल्लाने की, विपन्नम क्या कहने लगे, दुखी दुख दुखी की मुसीबत की, जातम दुख और मुसीबत सब जगह से क्या हो गया, उत्पन्न हो गया। कैसे हुआ बताते हैं। कह रहे हैं जब हमारा देश गणतंत्र दिवस परवाणी, गणतंत्र दिवस पर्व पर कर रहे थे नृत्य गीत वादित्राणाम, नाचने गाने और बजाने, वादित्राणाम यानी बजाने में, उल्लासे मग्नम आसीत, उल्लास में मग्न था। तद अकस्मात एव, तभी अचानक से ही गुर्जर राज्य, गुजरात राज्य कैसा हो गया, पर्याकुलम, कह रहे हैं कि चारों तरफ से आकुल यानी व्याकुल हो गया, विपर्यस्तम अस्त व्यस्त हो गया, क्रंदन विकलम रोने चिल्लाने की चीखने की आवाजें आने लगी, विपन्नम च यानी विपत्ति से दुख में कैसा हो गया, जातम यानी फंस गया, हो गया, कैसा, विपन्नम दुखी और मुसीबत में आ गया या हो गया। भूकंपस्य दारुण विभीषिका, भूकंप की दारुण यानी कठिन, विभीषिका के भयानक, दारुण यानी दुख देने वाली, बोले विभीषिका मुसीबत ने क्या किया, समस्तमपि गुर्जर क्षेत्रम, सारे गुर्जर क्षेत्र को, सारे गुजरात को भी, विशेषणम च, सारे गुर्जर क्षेत्र यानी गुजरात राज्य के समस्त गुर्जर क्षेत्र को भी, और किसको, और विशेषतः विशेषकर किसको, कच्छ जनपदम, कच्छ का जो कच्छ गुजरात में एक जगह है, स्थान है, वहां कह रहे हैं कच्छ जनपदम, कच्छ का जो जनपद है वहां पर क्या कह रहे हैं, कच्छ जिले को क्या किया, ध्वंस, क्या है, ध्वंस अवशेषु, क्या कर दिया, विध्वंस कर दिया, है ना, अवशेषु परिवर्तित, क्या कर दिया, किसके रूप में, बोले विध्वंस अवशेषु परिवर्तवती, क्या कर दिया, विध्वंस के बाद जो अवशेष हो जाता है उसमें परिवर्तित कर दिया।
किसने? बोले भूकंप की दारुण विभीषिका ने। भूकंप की जो भयानक विभीषिका यानी भूकंप की जो भयानक मुसीबत आई, उसने समस्त गुजरात क्षेत्र को विशेष रूप से और विशेष रूप से कच्छ जनपद को ध्वंसावशेषु, ध्वंस के बाद अवशेष जो बचता है यानी जो पूरा विध्वंस जब हो जाए उसके बाद जैसा लगता है वैसे ही स्थिति में वैसे ही उस जनपद को परिवर्तित, वैसा ही परिवर्तित कर दिया। ऐसी वहां पर भूकंप आया, इतना प्रलयकारी आया था। कच्छ का 2001 में सच में इतना ही प्रलयकारी था कि कच्छ में, वहां पर कच्छ और भुज में दोनों जगह बहुत ज्यादा विनाश हो गया था। भूकंपस्य केंद्रभूतम भुजनगरम तु, अब भूकंप का केंद्र कहाँ था जहां से भूकंप उत्पन्न हुआ? भूकंपस्य केंद्र, भूकंप का जो केंद्रभूत, जो केंद्र था भुजनगर, तो मृतिका कह रहे हैं मिट्टी के क्रीडन कमेव, क्रीडन का, क्रीडन किसको कहा जाता है? खिलौने की, एव की यानी भांति। जो भूकंप का केंद्र था जो भुजनगर, तो मिट्टी के खिलौनों की, खिलौने की तरह खंड खंडम जातम, खंड खंड हो गया, टुकड़े टुकड़े हो गए उसके। उस क्षेत्र के जो भूकंप का केंद्र था भुजनगर, उसके तो क्या हो गया, टुकड़े टुकड़े हो गए। बहु भूमिकानी, बहुत सारी, बोले कैसे कह रहे हैं बहुभूमिकानी, यानी कह रहे हैं कि बहुभूमि, भूमि तो एक ही होती है, बहुभूमि का अर्थ हुआ बहुत सारी जिसमें मंजिलें हों, जिसमें बहुत सारे तल हों। भाई आपने देखा है जिसमें बहुत मंजिला जो इमारतें होती हैं, आपकी बिल्डिंग्स होती हैं, उसमें एक तल होता है, फिर दूसरा होता है फ्लोर, फ्लोर भी तो एक तरह से भूमि ही होती है। तो बहुभूमि का अर्थ हुआ बहुमंजिल, यानी बहुत सारे जिसमें हमारे फ्लोर्स होते हैं, ठीक है। तो कह रहे हैं बहुभूमिकानी भवनानी, बहुत सारी भूमि वाले, बहुत सारे फ्लोर वाले जो भवन थे, कहते क्षणेन क्षणेन एव, क्षण में ही बोले धराशायीन जाता नहीं, धराशायी हो गए। धराशायी यानी धरती पर शयन हो जाए जिनका, धरा का अर्थ होता है पृथ्वी और शायी शयन जो शी धातु होती है जिसका अर्थ होता है शयन होना, धराशायी यानी धरती पर गिर गई। बहुत बहुत ऊंची मंजिलें इमारतें धराशायी हो गई, धरती पर गिर गई। उत्खादा, अब कह रहे हैं उत्खादा, ठीक है, विद्य दीप स्तंभा कह रहे हैं उत्खादा यानी उखड़ गए। क्या उखड़ गए? विद्य दीप स्तंभा, विद्युत दीप यानी विद्युत को दीप्त करने वाले स्तंभ यानी बिजली के खंभे, उत्खाता उखड़ गए, बिजली के खंभे भी उखड़ गए। विशीर्णा कह रहे हैं विशीर्णा ग्रह सोपान मार्ग, विशीर्णा यानी कैसे हो गए? बोले जो रास्ते हैं विकीर्ण हो गए, अलग अलग हो गए, बिखर गए। विशीर्णा ग्रह सोपान, घर की जो सीढ़ियां थी वो भी बिखर गई, टूट गई, आधी ऊपर आधी नीचे आधी कहीं कहीं ऐसे। फाल द्वई, फाल का होता है टुकड़े, दो, द्वई का अर्थ हुआ दो, फाल द्वय विभक्ता भूमि, जगह जगह भूमि दो टुकड़ों में बट गई, जगह जगह क्या कह रहे हैं फाल द्वई, दो टुकड़ों में विभक्ता भूमि, भूमि विभक्त हो गई। भूमि गर्भाब उपरी, भूमि क्या, भूमि गर्भात उपरी निस्सरंती भी दुर्वार जलधारा भी। क्या क्या कह रहे हैं कि धरती के भूमि गर्भ, भूमि के गर्भ में से ऊपरी ऊपर निस्सरंती भी आते हुए, बोले कैसे, दुर्वार जलधारा भी ऊपर आती हुई जलधाराओं ने, नीचे से लावा निकलता है, नीचे जब धरती जब फटती है, भूकंप आता है और धरती फटती है तो भूमि के गर्भ में से बोले निस्सरंती निकलता हुआ ऊपर की तरफ निकलता हुआ हुए कैसे, बोले जलधारा ने क्या कर दिया, महाप्लावन दृश्यम, महाप्लावन दृश्यम, क्योंकि लावा जो निकलता है वो पिघली हुई धातुएं होती हैं एक तरह से, जो हमारे भूमि के गर्भ में, देखिए आपको पता है कि धरती की परतें होती हैं और हर परत में कुछ ना कुछ अपने क्या होते हैं, हर तरह की धातुएं उसमें पाई जाती हैं। अब जब नीचे, जब भूमि के गर्भ की बात की जाए, क्रोड़ की बात की जाए, तो वहाँ पर तापमान इतना अधिक होता है कि हर एक वस्तु कैसी हो जाती है, पिघली हुई अवस्था में होती है, जलती हुई पिघली अवस्था में, ये मानो जलती हुई आग होती है वो, है ना। और जब धरती फटती है तो वो चीज़ सब बाहर निकल आती है और बाहर आ जाती, तो वही ये कहते हैं कि दुर्वार यानी भयानक जलधारा भी, वो निकलती हुई जो जलधाराएं थी उन्हें क्या किया, महाप्लावन, महान प्रलय का दृश्यम उपस्थितम, महाप्रलय का दृश्य उत्पन्न कर दिया। सहस्त्रमता कहते हैं, सहस्त्रामताः बोले हजारों की संख्या में प्राणिस्तु क्षणे नैव मृता, मतलब हजारों की संख्या में प्राणी बोले मृत हो गए, मर गए, समाप्त हो गए, मृत्यु हो गई। सहस्त्रम बोले सहस्त्रमताः बोले हजारों, सहस्त्र नहीं सहस्त्रमता यानी हजारों की संख्या में प्राणी तो कैसे हो गए, क्षण ही नैव, क्षण में ही कैसे हुए, मृत हो गए, मृत्यु को प्राप्त हो गए। तो इतना खतरनाक, मतलब इतना आप कहेंगे इतना भयंकर और इतना प्रलयकारी भूकंप उस समय 2001 में आया। फिर क्या है, ध्वस्त भवनेशु, है ना, बोले कह रहे ध्वस्त भवनेशु संपीड़िता सहस्त्रशो अन्य सहरताम करुण करुणम क्रदंतीम स्म। ठीक है, क्या कह रहे हैं, ध्वस्त भवनेशु, जब भवन टूटते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि किसी को पहले से पता हो कि भूकंप आ रहा है तो भवन खाली हो। भवनों में रहने वाले कितने सारे लोग होते हैं और जब वो भवन गिरते हैं तो कितने ही हजारों लोग उनके नीचे दब जाते हैं, है ना। क्या कह रहे हैं, ध्वस्त भवनेशु संपीड़िता, जो टूटे हुए जो भवनों के अंदर जो कितने संपीड़ित जो लोग हैं, सहस्त्रों, क्या कह रहे हैं, हजारों, कैसे सहस्त्रों अन्य, हजारों अन्य, बोले सहायतार्थम, हजारों लोग सहायता के लिए, सहायत अर्थम, सहायता के अर्थ के लिए करुण करुणम कृदंतिम इसमें, हजारों लोग सहायता के लिए चिल्ला रहे है ना, हजारों लोग सहायता के लिए विलाप कर रहे हैं, रो रहे हैं कि बचा लो, क्योंकि उनके अंदर दबे हुए हैं, उनके ऊपर सोचिए भवन के अंदर जो दब गए, घर घर के घर, बिल्डिंग की बिल्डिंग टूट गई, उनके नीचे बेचारे दब गए। तो ध्वस्त भवनेशु मतलब टूटे हुए घरों में संपीड़िता, पीड़ित हो गए जो लोग, जो उनके अंदर दबे हुए हैं, ऐसे सहस्त्रों अन्य, हजारों अन्य सहायतार्थम, सहायता के लिए करुण करुणम कृदंतिम इसमें, यानी करुणता से चीख पुकार कर रहे हैं, कृदंतिम रो रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। हा दैव, क्या कह रहे हैं, हा दैव, हे भगवान, बोले क्षुधात्म श्याम कंठा, यानी क्षुधा यानी क्या हो गया, भूख से कैसा हो गया, सूख रहा है गला, है ना, भूख प्यास से गला सूख रहा है। मृत प्राया कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, मृत प्राया केचन शिशु वस्तु ईश्वर कृपया एव द्वित्राणि दिनानि जीवनम धारयन्ति। मतलब भूख से कैसे हो गए, दुर्बल हो गए, मृत प्राया हो गए। केचन कुछ कुछ शिशु, कैसे कुछ कुछ बच्चे, कैसे कहना, ईश्वर कृपा की कृपा से 2-3 दिन जीवन बचा रहा। कोई कोई बच्चे ऐसे कि ईश्वर की कृपा से 2-3 दिन बाद बच गए या उनका जीवन बचा रहा, और कई लोग तो वहीं पे क्या हुआ, क्षुधात्म क्षाम कंठा, मतलब भूख प्यास से कंठ सूख गया और उसी के नीचे दबे हुए मृत हो गए। बस बता केचन यानी कुछ कुछ शिशु हो अस्तु, कुछ कुछ शिशु जो बच्चे हैं वो ईश्वर की कृपा से वहाँ पर 2-3 दिन बचे रहे। ऐसा बहुत कम हुआ। लेकिन ये जो 2001 में गुजरात में कच्छ और भुज में जो भूकंप आया था, उसकी वो बहुत ही भयानक था, कितने ही हजारों लाखों लोग उसमें मृत हो गए, है ना। और जो जनधन की हानि हुई अपन कल्पना भी नहीं कर सकते उस चीज़ की, ठीक है। तो अब हम इसमें आने वाले और शब्दों को देख लेते हैं। देखिए समग्रम अपि, तो आपने इस चीज़ को समझा कि अपन अभी भूकंप के बारे में बात कर रहे थे कि कैसी ये स्थिति होती है, लेकिन इस पाठ में जो बताया जा रहा है वो इसके ये चीज़ थोड़ा सा आपको ये संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई कभी ऐसी परिस्थिति का कभी सामना हो तो उसमें अगर आप देखो कि अगर आप सुरक्षित हो पा रहे हो तो अगर आप से जितना हो सके उतना आप दूसरों की सहायता करना उस समय पे, है ना। ये नहीं देखना कि हम बच गए बाकी का जिसका जो होना वो हो जाए। उस समय भी आप दूसरों की कोशिश करना कि जितनी आप दूसरों की सहायता कर पाएँ उतनी करो, क्योंकि उस समय से जो लोग पीड़ित होते हैं उसकी हम कल्पना नहीं कर सकते हैं कि क्या उनका दुख और पीड़ा उस समय पे उन लोगों के साथ में होती है, ठीक है। चलिए अब इनके कुछ संधि शब्दों को देख लेते हैं। समग्रमपि, समग्रम अपि कहाँ से बना? अपि शब्द अलग निकाल दीजिए। हम आपसे कहते हैं कि जहाँ पे पी पीछे देखे तो समझ लीजिए उसमें अपि निकलना है, तो अपि जैसे ही निकलेगा तो ये माँ आधा रह जाएगा, तो बन जाएगा समग्रम अपि। तदा अकस्मात देव, तो तदा शब्द अलग निकाला, अस्माकत अकस्मात अलग निकाला इसमें से, और एव की मात्रा अलग निकाली। अब या ये कहोगे ये ता कहाँ से बन गया, तो जशत्व संधि से अकस्मात जो शब्द था ए के मेल से दा बन गया, इसीलिए वो देव लिखा है। देव अलग निकालेंगे, अलग जब शब्द निकलेगा तो वो निकलेगा अकस्मात, ठीक है। मग्नम आसीत, अब देखिए आसीत हमें शब्द अलग ही दिखाया है, तो पहले हम मग्नम शब्द निकालेंगे, यानी मग्न हो जाना, डूब जाना, आसीत अलग हो जाएगा, इसके दो शब्दों से मिलेगा मग्नम और आसीत से। विपन्नंच, तो कह रहे हैं विपत नम और च से इसमें मिला हुआ है, तग न के मेल में ये ता जो ता था वो ना में परिवर्तित हो गया, और च पीछे होने पर यहाँ पे भी देखिए ये भी पंचम अक्षर है और उसके बाद प्रथम अक्षर आ जाए तो इसके मेल से ये माँ जो है इसी वर्ग का पंचम अक्षर बन जाता है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी पंचम अक्षर हो उसके बाद प्रथम वर्ण हो तो वो क्या होगा, ये जो प्रथम वर्ण अपनी संगति से अपने ही पंचम अक्षर को सामने ले आएगा, कहेगा हमें मानी चाहिए, हमारा तो साथ ही पंचम अक्षर यहाँ है, तो वो आ जाएगा। तो ये क्या बन जाएगा हमारा विपंच, विपनंच बन गया। अब देखिए ध्वंस अवशेषु, ध्वंसावशेषु दीर्घ संधि हुई है यहाँ पे, तो क्या बन जाएगा ध्वंस अवशेषु। ध्वंसा सा का टूटेगा तो स में छोटा आ अलग हो जाएगा, अवशेष में आ अलग आ जाएगा। अब क्या कह रहे हैं, विद्युत बोले विद्युत दीप्त स्तंभ, तो विद्युत शब्द अलग निकालेंगे, दीप्त अलग निकाल देंगे और स्तंभ अलग निकाल देंगे। ठीक है, आगे देख लेते हैं प्राणिनः तु, तो यहाँ पे देखिए ता के होने पे विसर्ग सा में परिवर्तित हो जाता है। टा अगर पीछे है विसर्ग के तो विसर्ग ये वाले शा में परिवर्तित हो जाएगा। ठीक है, ये नियम होता है। आगे देखते हैं, कहते हैं क्षुत क्षाम कंठः, जो ये त है धा में परिवर्तित हो गया, फिर यहाँ पे क्षाम कंठा बन गया। ठीक है, इस तरह से शब्द विग्रह हो गए। आगे देख लेते हैं समस्तम अपि में देख लीजिए, समस्तम अलग निकाल दीजिए, अपि अलग निकालिए। क्षणेनैव में क्या हुआ, क्षणेन, क्षण भर के द्वारा ही, एव, एव पीछे दिख रहा है, एव हमें पीछे दिख रहा है, तो पहले तो एव अलग निकालिए और उसके बाद इसमें क्या बचेगा, क्षणेन ना बचेगा, तो क्षणेन अलग निकालेंगे, एव अलग निकालेंगे। अब आप कहेंगे कि उसमें एक ही तो एक मात्रा होती है, इसमें दो मात्राएं कैसे आई? वो ऐसे कि आ और जब ए का मेल होता है तो अयादि संधि हमारी वृद्धि संधि बन जाती है, वृद्धि रेची, यानी ए में एक मात्रा की वृद्धि और हो जाती है। तो अ और ए के मेल से ऐ की मात्रा बनी, तो क्या बने, क्षणेनैव। ठीक, आगे देखते हैं भूगर्भादि उपरि। ठीक है, भूमि, भूमि गर्भाद उपरि, तो भूमि शब्द अलग, भूमि गर्भात, भूमि के गर्भ से दुपरी, तो दुपरी तो होगा नहीं, तो उपरी शब्द अलग निकाला, ये क्या बना, गर्भाद, तो दा पता है कहाँ से आता है, ता से आता है, तो भूमि गर्भात उपरि। ठीक है, आगे देखते हैं सहस्त्र, सहस्त्र शून्य शो अन्य। अब देखिए यहाँ पे ओ की मात्रा के बाद अवग्रह का चिन्ह जहाँ पे दिख जाए उसका अवग्रह के, उसका विग्रह कैसे करोगे आप, ओ की मात्रा को बनाएंगे हम विसर्ग और अवग्रह के चिन्ह को आ में बना देंगे। अब देखिए यहाँ पे लिखा है शिशव, शिशवस्तु, ये जो स और त, तो क्या हो जाएगा, शिशवह, जो आधा सा है वो ता के मेल से ही विसर्ग में बनता है। तो जब इसका विग्रह करेंगे तो क्या बनेगा, स बन जाएगा विसर्ग और ये हो जाएगा तू। ठीक है, आगे देख लेते हैं, अब इसके समास विग्रह कर लेते हैं। बहुभूमिकानी भवनानी, बहुभूमिकानी भवनानी, बहुत सारी भूमियों के भवन। ठीक है, तो किसको बहुभूमिकानी भवनानी किनको कहा जाता है, जिनमें बहव्य भूमिका येषु तानि भवनानी, बहुभूमियां, बहुत सारी भूमियां जिनमें हो उन भवनों को बहुभूमिकानी भवनानी कहा जाता है। तो ये बहुब्रीय समास हो गया, बहुत सारी भूमियों वाला भवन जिसको बहुमंजिल कह देते हैं, बहुमंजिल इमारत कह देते हैं। अब कहते हैं च्युत क्षाम कंठः, च्युत क्षुधा शाम यानी भूख प्यास से कंठा, भूख प्यास से जिसका कंठ हो गया हो, सूख गया हो, उनको कहते हैं क्षुत्शाम कंठ, जिनका भूख प्यास से गला सूख गया हो। महत प्लावन, तो इन दोनों में तो हमारा कौन सा है? बहुव्रीहि समास, बहुव्रीहि समास, ठीक है, दोनों में। इसमें क्या कहे हैं? महत प्लावन, महान प्रलय, तो ये उसमें अलग अलग लिखा हुआ है, महत में लगा हुआ है महान, और ये प्लावन शब्द अलग लिखा हुआ है। विग्रह है तो इसका समास कर दीजिए, तो क्या बन जाएगा? महत का क्या बन जाएगा? महाप्लावन, ठीक है। ये कौन सा है हमारा? कर्मधारय। क्यों है? क्योंकि कर्मधारय इसलिए क्योंकि प्लावन यानी प्रलय की भी उसमें विशेषता बता दी कि महान, बहुत ज्यादा। ऐसे ही देखिए मृतिका क्रीडनकमेव, क्रीडनकम एव, मिट्टी के खिलौने जैसा। अब जैसे देखिए इव शब्द हमने कहा ना कि इव आ जाए, एव आ जाए, वो हमारा कौन सा होता है? कर्मधारय समास हो जाए कि मृत्तिकाया जो मिट्टी के खिलौनों की तरह है, मृत्तिकाया क्रीडनकम इव, ये हमारा क्या हो जाएगा? ये समास हो गया, समास विग्रह हो गए, उनके नाम हो गए। चलते हैं अब हम देखते रहते हैं अपने अगले उस पर प्रकृति और प्रत्यय पर। तो पहला आता है हमारा जातम शब्द। जातम शब्द में जन इसकी प्रकृति है और इसमें त इक्त इसमें प्रत्यय है। परिवर्तवती, परिवर्तितवती, तो परिवर्तन इसका प्रकृति है और वत शब्द आया है पीछे तो इसमें इक्तवतु प्रत्यय है, जिसमें वत जो इक्तवतु में वत शेष बचता है, इसके ऊ की मात्रा का भी लोप हो जाता है, इक्त का भी हो जाता है, वत बचता है उसमें, ठीक है। तो इक्तवतु प्रत्यय किसमें है? परिवर्तवती में। परिवर्तन इसकी मूल प्रकृति है, इक्तवतु प्रत्यय। उत्खाला, ठीक है, तो इसमें कौन सी हो गई हमारी? ठीक है, उत्खाता, तो उसमें खन हमारी धातु हो गई, खन यानी निकलना, और उत यानी उत्खन, उत्खनन किसको कहा जाता है? ऊपर की ओर खोदना उसको, ठीक है। अब उत उसमें उपसर्ग हो गया, खन इसकी धातु हो रही, इक्त इसका प्रत्यय होगा। विभक्तता, वी यानी वी इसका उपसर्ग है, भज इसकी धातु है, विभक्त यानी टुकड़ों में विभाजित करना, इसकी भज धातु है और एक इसमें प्रत्यय। उपस्थित में देखिए उप इसका उपसर्ग है, स्ता धातु है और इसमें भी इक्त प्रत्यय है। मृता में देखिए ता, अब जो बड़े आ की मात्रा आई है ये मृताह शब्द, लेकिन देखिए मृताह शब्द में यहाँ पे स्त्रीलिंगवाची शब्द नहीं हुआ। अगर यहाँ पे आपके जो विसर्ग दिए हुए हैं वो नहीं होते और सिर्फ मृता लिखा हुआ होता तो हम टाप प्रत्यय जरूर बताते उसमें, है ना, कि मृ धातु है, इक्त प्रत्यय है और टाप प्रत्यय भी उसमें लगाया गया है।
लेकिन इसमें मृ धातु है, इक्त प्रत्यय है और उसमें बहुवचन की विभक्ति लगाई है, जैसे रामाह हो जाता है वैसे मृताह बताया। ठीक है, मृ धातु है और इक्त प्रत्यय है। संपीड़िता, सम उपसर्ग पीड़ धातु और इक्त प्रत्यय। देख लीजिए सभी में ता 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 जो सब आ रहे हैं, ता शेष बचता है इक्त में, वही आ रहा है। ऐसे ही देखिए क्या लिखा है, धारितवंतः। अब देखिए वत शब्द आ गया ना उसमें, वतवंतः, वंतौ, वत शब्द जहां देखिए वहां इक्तवत प्रत्यय, इक्तवतु प्रत्यय होता है। ठीक है, तो ये हमारे हो गए प्रकृति और प्रत्यय। अव्यय देख लेते हैं। यदा, यदा का अर्थ होता है जब, तु, तु का अर्थ होता है तो, एव का अर्थ होता है ही। ठीक है, कि जैसे यदा समग्रम भारत राष्ट्रम गीतम अगायत, जब सारा भारत राष्ट्र राष्ट्रगीत गा रहा था। तु, तू का अर्थ होता है तो, भुजनगरम तु मृतिका क्रीडन कानमेव खंड खंड जातम। भुजनगर तो, भुज जो नगर था वो तो कैसा मिट्टी के खिलौने जैसे टुकड़े टुकड़े टूट गए थे उसके। एव, एव का अर्थ होता है ही, यानी ईश्वर सर्वत्र एव हस्ति, ईश्वर ही सभी जगह होता है। पर्याय देख लेते हैं कि पर्वणि को क्या कहते हैं, पर्व को क्या कहते हैं, उत्सव। तो पर्वणि यानी उत्सवे, मग्नम यानी लीन हो जाना, डूब जाना, विपर्यस्तम यानी विपर्यस्तम चारों ओर बिखर जाना, तो अस्त व्यस्तम। ध्वंसावशेषु, विध्वंस के बाद जो अवशेष बचे, बोले नाशोपरांत अवशिष्टेषु, नाश के उपरांत जो विनाश के बाद जो अवशेष बचता है उसको ध्वंसावशेषु कहते हैं। समग्रम यानी संपूर्ण, चारों तरफ, सकलम पूरा, अकस्मात यानी अचानक, सहसा, विपन्नम यानी विपत्ति युक्तम, बहुभूमिकानि को क्या कहते हैं, बहवः भूमिका, बहुत सारी जिसमें भूमियां हों। उत्खाता, उत्खाता का हो गया उत्पाटिता, यानी उत्खाता का अर्थ हुआ उखड़ जाना, उत्पाटिता। अब कहते हैं मृता, जैसे बताया था कि बिजली के जो खंभे थे वो उखड़ गए थे, ऊपर की तरफ निकल जाना, है ना। मृता, मृता यानी मरा हुआ, तो दिवंगता। राष्ट्रम यानी देशम, पर्याकुल, परितः आकुलम, है ना, चारों, पर्याकुल, परि शब्द होता है चारों ओर का दर्शाने वाला, आकुल यानी व्याकुल होना, तो परितः चारों ओर जो आकुलम। गुर्जर गुजरात के लिए कहा है। फालद्वय यानी खंड दो, दो खंड हो जाए जिसके। निस्सरंती भी, निस्सरंती भी का अर्थ होता है निकलना, तो निर्गच्छन्ति भी इसका क्या हो गया, पर्याय शब्द हो गया। ठीक है, और देखते हैं ध्वस्तम, ध्वस्त का अर्थ हो गया नष्ट होना। विशीर्णा, या विशीर्णा का भी अर्थ हुआ नष्ट होना। दुवरी यानी दुखीन निर्वायतुम योग्यता। ठीक है, अब इसके कुछ विपर्याय देखें। दिवस का उल्टा क्या होगा? रात्रि। आसीत यानी था तो अस्ति यानी है। जातम मानी होना तो अजातम मानी ना होना। परिवर्तवती यानी परिवर्तन होना, अपरिवर्तवती नहीं परिवर्तन जिसमें हो। ऊपरी ऊपर, अधः नीचे। सहसा सहायतार्थम सहायता के लिए बोले असहायतार्थम जो सहायता ना करे। उल्लासे यानी खुशी में, आनंद में, अनुल्लासे जहाँ खुशी ना हो। खंडम का अखंडम, ठीक है। उपस्थितम का हो जाएगा अनुपस्थितम, उमृता का हो जाएगा जीविता, ठीक है। तो अब हम अपने नेक्स्ट वीडियो में इसके अब अगले गद्यांश को पढ़ेंगे। जैसा कि हम अपने कौन सा अब आज हम पाठ शुरू कर रहे थे, अपना हुआ था दशमः पाठः भूकंप विभीषिका, ठीक है, जिसका कि हमने अपना पहला जो गद्यांश था उसको पढ़ लिया। अब हम चलते हैं अपने अगले गद्यांश की ओर कि उसमें आगे क्या होता है। कहते हैं इयम आसीत भैरव विभीषिका कच्छ भूकंपस्य, यह थी कच्छ भूकंप की भैरव विभीषिका। इयम आसीत यानी यह थी कच्छ भूकंप की, कच्छ भूकंपस्य काकी के का अर्थ निकलेगा, षष्ठी विभक्ति है। भैरव यानी भयानक, विभीषिका यानी ये भयानक विपत्ति कच्छ भूकंप की थी, इसके बारे में हमने पढ़ा। पर अब क्या कहते हैं, पंचोत्तर यानी 5, द्विसहस्त्र ख्रीष्टाब्दे यानी द्वे यानी दो, सहस्त्र, सहस्त्र का अर्थ क्या हुआ 2000, 2005 में, 2005 में, 2005 शताब्दी में क्या हुआ, 2005 शताब्दी में भी अपि भी कश्मीर प्रांते, कश्मीर प्रांत में, पाकिस्तान देशे च, कश्मीर प्रांत में और पाकिस्तान देश में धरायाम, धरायाह मतलब पृथ्वी का महत कंपनम जातम, महाकंपन हुआ, यानी ऐसा ही भूकंप आया। यस्मात् कारणात् जिसके कारण से, देखिए पंचमी विभक्ति है तो क्या काकी के का अर्थ निकलेगा, यस्मात् कारण जिसके कारण से लक्ष्य परिमिता यानी लाखों की संख्या में, परिमित यानी संख्या, लक्ष्य किसको कहा जाता है, लाख को कहा जाता है संस्कृत में। सहस्त्र का अर्थ हजारों होता है, हजार होता है, लक्ष्य का अर्थ होता है लाख, तो कह रहे हैं, और करोड़ किसको कहते हैं, कोटि, ठीक है। लक्ष्य परिमिता यानी लाखों की संख्या में जना लोग कैसे, अकाल काल कलविता कवलिता यानी क्या हुआ, अकाल मृत्यु को प्राप्त हो गए। कह रहे हैं अकाल काल यानी अकाल यानी जिनका काल नहीं, जिनकी मृत्यु का समय नहीं था, वो भी क्या हो गए इसमें वलिता यानी विलीन हो गए, अकाल मृत्यु को प्राप्त हो गए। तो ये कह रहे हैं कि पंचोत्तर द्विसहस्त्र ख्रीष्टाब्दे यानी शताब्दी में, कौन सी शताब्दी में, द्विसहस्त्र पंचोत्तर यानी 2005 में कश्मीर प्रांते पाकिस्तान देशे च धरायाः महाकंपनं जातम। यस्मात् कारणात् लक्ष परिमिता जनाः अकाल काल वलिता, अकाल काल को प्राप्त हो गए। ठीक है, अब आगे देख लेते हैं क्या हुआ होता है फिर। अब कह रहे हैं पृथ्वी कस्मात्य, देखिए कस्मात्य कंपते वैज्ञानिका इति कस्मात् कंप्यते, यानी पृथ्वी किस प्रकार से कंपन करती है, कस्मात्य किस कारण के द्वारा कंपते कांपती है, वैज्ञानिका इति वैज्ञानिक इस विषय पर कथयन्ति कहते हैं कि वैज्ञानिक अभी भूकंप आता क्यों है इस बात पे, यानी पृथ्वी कस्मात् कंपते, पृथ्वी क्यों कंपन करती है, इस विषय पर कथयन्ति वैज्ञानिकाः, वैज्ञानिक जो हैं वो क्या कहते हैं कि यत, यत यानी कि पृथिव्या अंतर्गर्भे, पृथ्वी के, पृथ्वी शब्द में कौन सा हमारा षष्ठी विभक्ति लगी, क्या बना पृथिव्या, पृथ्वी के अंतर्गर्भे, अंतर्गर्भ में विद्यमानाः यानी विद्यमान उपस्थित बृहत्त्रय, बृहत्यः बहुत बड़ी बड़ी, बृहत शब्द किसके लिए होता है, बड़ी बड़ी, बृहत्यः यानी बहुत बड़ी बड़ी जो पाषाण शिला, पाषाण किसको कहते हैं, पत्थर को, पाषाण शिला जो बड़ी बड़ी पत्थर की शिलाएं होती हैं, यदा यानी जब, कैसी होती हैं, संघर्षणवत, संघर्षणवशात संघर्षण के वश में होकर त्रुटयंती जब टूटती हैं, तदा तब ही जायते भीषणम संस्खलनम, तभी भीषण संस्खलन होता है। तभी ही क्या होता है, देखिए क्या होता है कि हमारी जो पृथ्वी है, इसी का अब हम आपको अर्थ बताते हैं कि हमारी पृथ्वी क्या है, ऐसे एक लेयर्स में बटी हुई है, है ना। उनकी एक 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 सतह है, एक मिट्टी की सतह, फिर दूसरी मिट्टी, फिर चट्टाने। अब जो नीचे जो चट्टाने होती हैं, अब नीचे चट्टानों में अब आप सोचेंगे कि इनमें आपस में घर्षण कैसे होता है। क्या कह रहे हैं कि संघर्षणवत, संघर्षण वशात, संघर्षण के वश में होकर, संघर्षण आपस में टकराव कैसे होता है कि भाई उनमें कहीं ना कहीं थोड़ी थोड़ी दरारें होती हैं, जिनमें क्या होता है कि जो हमारा समुद्र तल का जो पानी होता है धीरे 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 नीचे जाता है। अब जब जो नीचे जाता है, जैसे ये समुद्र तल हो गया, इसमें कहीं ना कहीं दरारों में से थोड़ा थोड़ा, अब कोई सीमेंटेड ऐसी चीज़ तो है नहीं कि जिसमें से पानी नीचे ना जा सके। भाई ऊंची नीची ऊंची नीची पर्वत होते हैं, नीचे एक सतह होती है पहाड़ों की, चट्टानों की, उनमें से जब ये पानी नीचे धीरे धीरे जाता जाता है तो आप देखेंगे कि जो पृथ्वी के गर्भ में चट्टानें हैं वो सब तापमान के कारण पिघली हुई अवस्था में रहती हैं। मतलब एक तरह से सोचो जलता हुआ अंगारा, पिघला हुआ अंगारे के रूप में रहती हैं। तो जब पानी इसमें नीचे अंदर जाता है तो क्या होता है, वो उनकी भाप बनने लगती है, और भाप का जब दबाव होता है तो भाप कहीं ना कहीं निकलने की जगह ढूंढेगी। जब भाप ऊपर नीचे की निकलने की जगह ढूंढती है तब क्या होता है कि चट्टानें आपस में हिलने लगती हैं और टकराने लगती हैं। इस टकराव से क्या होता है कि इस टकराव से क्या होता है, वो टूटने लगती हैं, और टूटती हैं तो वो नीचे जाती हैं, नीचे खिसकेंगी कि नहीं खिसकेंगी। अब जब खिसकेंगी तो देखिए बैलेंस बिगड़ेगा कि नहीं। जब ये चट्टान पे ऊपर इस सतह ऐसे बनी हुई है और जब ये टूटी तो अब इधर की धरती भी हिलेगी कि नहीं होगी, नीचे ऊपर होगा सब बैलेंस। इसलिए यह ये कंपन पृथ्वी में शुरू होता है। तो ये कह रहे हैं कि वो जो हमारे वैज्ञानिक होते हैं वो क्या कहते हैं कि पृथिव्याः यानी पृथ्वी के अंतर्गर्भे, गर्भ के अंतर में विद्यमान उपस्थित बृहत्यः बहुत सारी जो पाषाण शिला यानी पत्थर के जो शिलाएं होती हैं, यदा संघर्षण वशात, संघर्षण के वश में होकर त्रुट्यन्ति जब टूटती हैं, तदा जायते भीषणम, तब भीषण क्या होता है, संस्खलनम, तो फिर क्या होता है, उसके नीचे परतें की परतें संस्खलन नीचे की ओर खिसकने लगती हैं। संस्खल जनस्य इस स्खलन की वजह से, इस चट्टानों की खिसकने की वजह से कंपनंच और कंपन होने लगता है, संस्खलन होता है और कंपन शुरू हो जाता है। तदैव उस तब ही भयावह कंपनम धरायाः, तभी भयावह यानी भयानक कंपन पृथ्वी में, पृथ्वी का भयानक कंपन होने लगता है। ऊपरी तल तलम अप्यागत्य यानी ऊपर तल नीचे, नीचे तल ऊपर, बोले महाकंपन जनयाति। तो जो पृथ्वी का जो ऊपरी जो तल होता है, ऊपरी तलम अपि आगत्य, वही जो नीचे कंपन था वो कहाँ तक आ जाता है, धरा के ऊपरी तल, ऊपर वाले तल तक आगत्य आकर के महाकंपनम, महाकंपन का जनयति जन्म देता है। येन जिसके द्वारा महाविनाश दृश्यम समुद्यते, जिसकी वजह से महाविनाश उत्पन्न हो जाता है। ठीक है, समुद उत्पद्यते यानी उत्पन्न होता है। ठीक है, समझ में आया क्या कहा उन्होंने कि संस्खलन के जन्म से, संस्खलन के होने से कंपनम च कंपन होता है, और तदैव उसके बाद जो भयावह कंपन जो अंदर पृथ्वी के अंदर हलचल हो रही थी, कंपन हो रहा था, वो उसके कहाँ तक, धरा यानी पृथ्वी के ऊपर तल तक भी पहुंच जाता है, और जिसकी वजह से ये ऐसा महाविनाश रूपी हमारे सामने महाभयंकर भूकंप आता है। तो ये इसके बारे में वैज्ञानिकों का कथन है जो ये बताया। अब आगे देख लेते हैं हम इसमें आने वाली जो संधि है वो क्या है। इयम आसीत, इयम आसीत शब्द दो से मिला है, आसीत अलग निकालेंगे, इयम इसमें से अलग निकल जाएगा। जब बड़ा आ यहाँ से हम निकालेंगे बड़े आ की मात्रा, तो ये जो माँ है वो कैसा रह जाएगा हमारा, कैसा हो जाएगा, आधा हो जाएगा। तो हम क्या लिखेंगे, इयम आसीत। पंचोत्तर में पंच और उत्तर शब्द से मिला है। महत कंपन जो शब्द बना हुआ है वो महत और कंपन दो शब्दों से मिलकर बना। यस्मात् कारणात्, यस्मात् में भी देख लीजिए, यस्मात् शब्द अलग निकालिए और कारणात् हमारा अलग विग्रह होकर निकल आएगा। अंतर्गर्भे को जब हम अलग करेंगे तो ये जो र है वो हमारा विसर्ग में रत्व संधि की वजह से हो जाता है, तो अंतः गर्भे हम अलग अलग कर देंगे। संस्खलनम में सम जो हमारा अनुस्वार है, जब हम स्खलन शब्द से सम को अलग निकालेंगे तो जो अनुस्वार था वो अपने मूल रूप सम में परिवर्तित हो जाएगा। ऐसे कंपनम च में कंपनम, अब ये देखिए ये विग्रह है तो इसका जब हमें क्या करना है, समस्त पद बनाना है, संधि करनी है इसकी, तो क्या करेंगे, जो हमारा ये च है इसके योग में ये जो म है क्या बन जाएगा, इसी का पंचम अक्षर बन जाएगा। तो च का पंचम अक्षर कौन सा होता है, य। माँ आधा है तो य भी आधा ही इसके अंदर आएगा, तो क्या बन जाएगा, कंपनम च। ठीक, तो इस प्रकार से ये हमारी संधि हो जाती है। कहते हैं तदा एव, तदा एव से बनता है तदैव। कैसे, बोले आ और ए का मेल होता है तो ए की मात्रा में एक की वृद्धि हो जाती है। जब एक मात्रा की वृद्धि हो जाए तो वहीं पे हमारी वृद्धि संधि होती है। ए आई और औ की मात्रा निकलती है वृद्धि संधि में। ठीक है, तो ये हो गया तदैव। ऊपरी तलम अप्य आगत्य, तो ऊपरी तलम, तो ऊपरी अलग निकाल दीजिए, तलम अलग निकला। यहाँ देखिए प्य, प्य शब्द हमने आपको बताया था, जहाँ पे आधा पा या दिख जाए तो देख लेना ये पी जरूर बनेगा। जब पी बनेगा, क्यों, जो यह होता है वो ई की मात्रा से निकलता है यण संधि के नियम से, तो जो आधा पा है तो क्या बन जाएगा, छोटी की मात्रा के मेल से पी बन जाएगा। तो जब पी है तो कहीं ना कहीं आ तो छुपा ही होगा, तभी अपी निकलता है। तो कहाँ से निकालेंगे अ, आ निकलेगा तलम में से। ठीक है, माँ को हम आधा कर देंगे, माँ को आधा कर देंगे तो ये हो जाएगा तलम, फलम की तरह। यहाँ से अपी बनेगा, या जब आधा ई में परिवर्तित हो गया तो उसमें से क्या बना, आ बड़े आ का मात्रा अलग निकाली तो आगत्य अलग हो गया। ठीक है, ऊपरी तलम अपि आगत, ऊपर तल पर भी आकर।
आगे चलते हैं, महाकंपनम। तो महान, अब देखिए <clears throat> यहाँ हम समास आ गए, सामासिक पद कि महाकंपनम। महाकंपनम एक सामासिक समस्त पद है, इसको जब विग्रह करेंगे तो क्या बन जाएगा? महान कंपनम। कौन सा समास हुआ ये हमारा? कर्मधारय। कंपन भी कैसा? बोले महान। तो महान शब्द ने इसका क्या बना दिया, इसको विशेषता बता दी। कंपन भी कैसा? महान, उसकी विशेषता बता रहे हैं। तो ये हमारा कर्मधारय है। अब वहां विग्रह पद लिखा है तो उसका समास कैसे करेंगे? महान विनाश में से, तो इसकी विभक्ति हट जाएगी, जैसे रामायण में विभक्ति होती है वो हटेगी तो क्या बनेगा? महाविनाश। ठीक, ये भी हमारा कर्मधारय समास हो गया। आगे चलते हैं, देखिए अब इसमें प्रकृति प्रत्यय देख लेते हैं। अब यह क्या लिखा है इसमें? सम समुत्पद्यते, तो सम उत्सर्ग है, उपसर्ग है, उत पत इसकी प्रकृति है, सम और उत तो इसके क्या हो गए हमारे, सम इसका उपसर्ग हो गया, उत और पत इसकी दो प्रकृति हो गई और इसमें ल्यप प्रत्यय हो गया। यहाँ पे जो ये जो पत था, देखिए अगर ये पद्यते शब्द को हम अलग करें तो आपको पता चल जाएगा कि उसमें ता कहाँ से आया और याह कहाँ से आया। ये उत्पत हो गया, उत्पत, ठीक है, उत्पत। और देखिए ये लिखा है ना पद्यते, तो ये कहाँ से निकला? देखिए इसके अगर टुकड़े किए जाएं तो <laughs> इसमें से देखिए कहाँ कहाँ से कौन कौन सी चीज़ें अलग अलग निकलती हैं, क्योंकि ल्यप प्रत्यय में या आता है ना शेष, इसलिए हम इसको तोड़ के बता रहे हैं, नहीं आपको लगेगा कि यहाँ पे या कहीं तो दिख ही नहीं रहा है, तो ये ल्यप प्रत्यय कहाँ से आया। तो ये सम अलग निकाल दीजिए, ठीक है, फिर इसके बाद सम निकला तो उत निकाल दीजिए, पा निकाल दीजिए, और ये द्य शब्द किससे बनता है? द और य से, इन्हीं से मिलता है। तो यहाँ पे उत्पद कर दीजिए इसको। और ये आपको पता है कि द कब बनता है, कौन सी संधि से? जसत्व संधि से, तो ये उत्पत हो गया। फिर क्या बचा? यते बचा, ठीक है। तो या शब्द कहाँ से आया? ल्यप प्रत्यय से। यते जो शब्द है या कहाँ से आया? हमारे ल्यप प्रत्यय से। और जो ते है वो है हमारी विभक्ति चिन्ह कारक का, ठीक है, ठीक है। इस प्रकार से ये ल्यप प्रत्यय का या कहाँ छुपा है? यहाँ छुपा हुआ है। जातम में जन धातु है, एक तो प्रत्यय कई बार बता चुके। आगत्य में आ उपसर्ग है, गम धातु है और ल्यप प्रत्यय, या पीछे दिख रहा है ना ल्यप प्रत्यय। जायते में जन धातु है और यत प्रत्यय है, ठीक है। ये हमारे हो गए प्रकृति प्रत्यय, अब अव्यय देख लीजिए। अब अपि का अर्थ क्या होता है? भी, च का अर्थ और, यत का अर्थ की, यदा तदा का अर्थ जब तक। ये उनके वाक्यों के प्रयोग भी दे दिए है ना। अहम अपि, ये त्वचा इसमें लिखा हुआ मिसप्रिंट से हुआ है, तो ये क्या होगा? अहम अपि त्वया सह चलिष्यन्ति, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा। कश्मीर प्रांते पाकिस्तान देशे च धराया महाकंपम जातम। च अगर वाक्य में प्रयोग हो जाए तो रामश्च लक्ष्मणः वनम गच्छति, बिल्कुल चा का तो बहुत साधारण सा उपयोग है कहीं पे भी। यत का कर दिए, सर्वे जना कप्यन्ति यत सत्यमेव जयते, सब यह कहते ये कप्यन्ति नहीं होगा, कथयन्ति होगा। सर्वे जनाः कथयन्ति यत सत्यमेव जयते। यदा तदा यानी यदा मेघा गर्जन्ति तदा मयूरा नृत्यन्ति, जब हमारे मेघ गरजते हैं तभी मयूर नाचते हैं। आगे देख लेते हैं इसमें आने वाले पर्याय शब्द कौन से थे। हमारा काल कवलिता यानी काल कवलिता यानी काल में अवलित होने वाले, विलय होने वाले यानी मृत हो जाने वाले। पृथिव्या, पृथ्वी को कहते हैं तो भूमौ हो गया, उसका ऊपरी तो उच्चई हो गया। पृथ्वी को धरा कहते हैं। जायते का अर्थ होता है उत्पन्नम भवति, है ना। जनयति यानी इसका भी जनयति यानी उत्पन्न करता है। जायते होना, देखिए जायते और जनयति में क्या अंतर हो गया? उत्पन्नम भवति उत्पन्न होना, और जनयति यानी उत्पन्न करता है, है ना, ठीक है। होना उत्पन्न होता है और उसके बाद कंपन उत्पन्न होता है, लेकिन जो भूस्खलन है उसको उत्पन्न करता है, तो ये दोनों में अंतर हो गया। वैज्ञानिका किसको कहते हैं? हमारे वैज्ञानिका होता है विज्ञान जानती ये थे, जो विज्ञान को जानते हैं उन्हीं को क्या कहते हैं? वैज्ञानिक कहते हैं। जनाः यानी मनुष्य, भीषणम भयंकरम, संस्खलनम यानी विचलनम, ठीक है, विचलनम यानी एक जगह से दूसरी जगह की ओर चलना, ठीक है, विचलन होना ना, विचलित हो जाना। विपर्याय कौन कैसे कर सकते हैं? जैसे आसीत का अस्थि हो जाएगा, धराया का हो जाएगा गगने, धरा का अर्थ हो गया भूमि तो उसका उल्टा हो गया गगन। वैज्ञानिका का अवैज्ञानिका हो जाएगा। अंतः का अंत तो बहिः बाहर। कह रहे हैं बृहत्यः का यानी बहुत बड़ा तो लघु छोटा। त्रुट्यंती यानी टूट जाती हैं तो संयोजयति यानी जुड़ना। ऊपरी, ऊपरी का हो गया ऊपर तो अधः यानी नीचे। आगत्यः का हो जाएगा अनागत्यः, महान का हो जाएगा लघु। तो ये हमारे विपर्याय शब्द हो जाते हैं। अब हम आगे पढ़ लेते हैं, आगे का पैराग्राफ क्या कहता है। ज्वालामुख पर्वतानाम, ज्वालामुख यानी ज्वालामुखी जो क्या होती है पर्वतानाम पर्वत, ज्वालामुखी पर्वतों का विस्फोटैरपि भूकंपो जायते इति कथयन्ति। और क्या कहा जाता है?
कह रहे हैं ज्वालामुखी पर्वत जो होते हैं, कई पर्वत ऐसे होते हैं जिनके जो ज्वालामुखी के क्या कहेंगे हम उनको, मुख्य प्रमुख स्थान या बिंदु कहा जाएगा। तो ज्वालामुखी जो पर्वत होते हैं उनमें जब ये विस्फोट होता है तो कह रहे हैं ज्वालामुख पर्वता नाम, ज्वालामुख, ज्वाला के मुख वाले पर्वत यानी इस प्रकार के होते हैं ऐसे, यानी जो उनका मुख होता है वो ज्वालामुखी के जब निकलता है उसमें से लावा और वो निकलता है तो ये टूट जाता है, तो ऐसा रूप धारण कर लेते हैं। तो ज्वालामुखी जो पर्वत होते हैं वो कह रहे हैं ज्वालामुख पर्वता नाम, ज्वाला वाले मुख के जो पर्वत होते हैं उनके विस्फोटैरपि, विस्फोट से भी, अपि विस्फोट से भी भूकंपो, भूकंप का जायते इति उत्पन्न होता है, इति कथयन्ति ऐसा कहा जाता है। ठीक है, भूकंप विशेषज्ञ ऐसा, इति कथयन्ति भूकंप विशेषज्ञ, भूकंप विशेषज्ञ ऐसा कहते हैं। पृथिव्याः पृथ्वी के गर्भे यानी गर्भ में विद्यमानो अग्निर यदा, अब क्या कह रहे हैं, पृथिव्या पृथ्वी के गर्भ में विद्यमान अग्नि यदा यानी जब, खनिज मृतिका शिला आदि संचया। अब क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि पृथ्वी के गर्भ में विद्यमान अग्नि खनिज को, मृतिका को, शिला को के संचय को कैसे कहती है, कथयति तदा तत्सर्वम एव, उन सभी को क्या करती है, लावार सताम यानी लावार में परिवर्तित कर देती है। और फिर क्या कहते हैं, उपेत्य दुर्वा अगत्या धराम पर्वतम वा विदारे बहिर्निष्कर्ति, और वही फोड़कर, किसको फोड़कर, बोले जब क्या कह रहे हैं, दुर्वागत्य तेजी से क्या कहते हैं, उपेत्य तोड़कर उखड़कर क्या कहती है, धराम पर पर्वतम वा या पृथ्वी या धरती को विदारे तोड़ते हुए बाहर निकलता है। तो क्या कहते हैं कि जो पृथ्वी के गर्भ में विद्यमान अग्नि किसको, खनिज को, मृतिका को, शिला आदि को क्या करती है, तत्सर्वम एव सबको ही क्या बनाती है, लावा जैसा, लावा यानी जलते हुए अंगारे जैसा, है ना, पिघला हुआ अंगारे का रूप बना देती हैं। फिर क्या कहते हैं कि धारण करके, फिर कहते हैं उपेत्य यानी दुर्वा अगत्य, तेज गति से धराम पर्वतम वा धरती या पर्वत को विदार्य यानी तोड़कर बहिर्निष्क्रमति बाहर की ओर निकलते हैं। तो भाई जब ये निकलता है ज्वालामुखी का यानी पृथ्वी या पर्वत को क्या निकलता है, लावा। लावा कहाँ से आता है, जो हमारी पृथ्वी के गर्भ में खनिज, शिला, मिट्टी जो भी चीजें होती हैं वो सब कैसी होती हैं, इतना अधिक गर्मी होती है कि वो सब कैसी होती है, पिघले हुए अंगारे जैसी होती है, लाल हो जाता है। मतलब जो एक तरह से मानो जो एक द्रव्य हो जाता है वो भी बिल्कुल पूरा अग्नि वाला है ना, उसको लावा कहते हैं। ठीक है, तो वो लावा क्या होता है, उपेत बाहर फोड़कर, क्या तोड़कर, बोले धराम पर्वतम, धरा या पर्वत को तोड़कर जब तेज गति से बाहर निकलता है, उपेत्य दुर्वागत्या, तेज गति से, दुर्वागत्या तेज गति से जब बाहर निकलता है तो क्या होता है, बाहर जब टूट कर निकलता है तो उसके बाद क्या होता है, देखिए आगे पढ़ते हैं कि धूम भस्माव्रतम जायते तदा गगनम, तब धूम भस्म से यानी धुएं से और राख से जायते, जब लावा बाहर निकलता है तो उसके साथ में धुआं और राख ये जब निकलती है, उत्पन्न होती है, तो जायते गगनम यानी जो गगन के ऊपर तक पहुंच जाती है उनको, मतलब जो गगन होता है उस समय पे आकाश होता है वो भी धुएं और राख से ढक जाता है। सेल्सियस ताप मात्रा यानी अब उस लावा की का अब ये बता रहे हैं कि ताप कितना होता है, उसकी गर्मी कितनी होती है, क्या रहे हैं कितना ताप की मात्रा कितनी हो जाए, बोले अष्ट, कह रहे हैं अष्ट शतांक, अष्ट यानी आठ, शत यानी 100, 800 डिग्री का, सोचिए अष्ट शतांक अब ताप मात्रा है सेल्सियस, यानी 800 सेल्सियस की ताप की मात्रा जब इतनी हो जाए, इतना उसका ताप होता है, है ना। तापम उपगतो अयम लावारसो, तब ये लावा रस जो 800 डिग्री सेल्सियस का जो लावा रस क्या कह रहे हैं, बोले जब कह रहे उपगतो अयम, ऊपर जब कहता ऊपर की ओर जब प्राप्त होता है, जब 800 अंक तक पहुंच जाता है, और ऐसा लावा यदा यानी जब नदी वेगेन, नदी के वेग की जैसा के द्वारा प्रवहति, नदियों में क्या होता है, बोले नदी वेगेन, नदी के वेग में जब बहता है, नदी वेगेन नदी के वेग के द्वारा के जैसा जब बहता है, तब पार्श्व स्थान ग्रामे, तब पास के स्थित के ग्राम नगराणी वा या पास में स्थित गांव हो या नगर हो, तद उदरे क्षणन एव समावशंति, तब क्या हो जाते हैं उदरे, तब ऐसा लगता है कि किसके उदर में, लावा के उदर में, क्षणन एव क्षण में ही बोले समाविशंति, समावित हो गए हो। जब क्या होता है, जब नदी वेगेन नदी के वेग की तरह, है ना, नदी वेगेन नदी के वेग की तरह प्रवहति बहता है, लावा बाहर निकलकर 800 डिग्री सेल्सियस का जब उसका ताप हो जाता है, इतने इतने उच्च तापमान का लावा जब नदी की तरह बहता है तब क्या होता है, पार्श्व स्थाने, तब आसपास के जो गांव या नगर होते हैं वो क्या होते हैं, तद उदरे यानी उसके पेट में क्षण भर में ही समाहित हो जाते हैं। ठीक है, निहन्ते च विवशा प्राणी, और विवश प्राणी कैसे होते हैं, निहन्यन्ते यानी मृत हो जाते हैं, मर जाते हैं। हन धातु मरने का होने का बोध कराती है हमें। विवशा, विवश होकर प्राणी क्या कर सकते हैं भाई, सामने से लावा चला आ रहा है, क्या हो सकता है। पास के गांव, आसपास के गांव में तो बेचारे जन ऐसे ही क्या कह रहे हैं, निहन्यन्ते च, और मर जाते हैं विवश प्राणी उसमें जाके। ज्वाला मुख बोले, ज्वाला मुख मुगे अंतरा एते पर्वता अपि भीषणम भूकंपम जनयति। और ज्वालामुख वाले जो ज्वालाओं को बोले मुगिरंत यानी ज्वालाओं को उगलने वाले, एते पर्वता ऐसे ज्वालाओं को उगलने वाले, अग्नि को उगलने वाले ऐसे पर्वत भी भीषणम भूकंपम जनयति, ऐसे भीषण भूकंप को जन्म देते हैं। क्योंकि जब कोई भी पर्वत जब टूटता है, टूटेगा तो पृथ्वी कैसी हो जाती है, हिलने लगती है। इनसे भी कैसे भीषण भूकंप आते हैं। जब बड़े बड़े पर्वत जब टूटते हैं, उनमें से जब लावा बाहर निकलता है तो लावा तो विनाश करता ही है, और जब वो जो पत्थर और चट्टानें जो टूटती हैं उनसे भी पृथ्वी में बहुत तेज भूकंप उत्पन्न हो जाता है। ठीक है, तो ये हमारा हो गया पैराग्राफ तीसरा भी। अब इसके आने वाले शब्दों को और देख लेते हैं। क्या लिखा है, विद्यमानो विद्यमानो अग्निर्यदा, तो विद्यमानः यहाँ से विसर्ग संधि हो जाएगी, ओ के स्थान पर हमारी कौन सा विसर्ग लग जाएगा, अवग्रह का चिन्ह आ में परिवर्तित हो जाएगा। यहाँ जो र लगा हुआ है, यदा के बाद र ऊपर दिख रहा है आपको, अग्नि के बाद क्या लिखा है, र लिखा हुआ है। जो र है वो किससे मिलकर बना है, विसर्ग से, और यदा अलग कर देंगे। ऐसे ही लिखा है विस्फोटैर अपि, तो विस्फोटै और जो र लिखा हुआ है वो क्या बन जाएगा हमारा विसर्ग बन जाएगा। और र में से जब आधा र विसर्ग बन जाएगा तो उसमें छुपा हुआ आ कहाँ जाएगा, वो पी में जुड़ जाएगा। हमने कहा जहाँ पी लिखा हुआ हो उसका अर्थ होता है अपि कहीं ना कहीं निकलेगा। जैसे मेव लिखा है तो देखिए उसमें से एव निकलेगा, अपना एव निकाल दिया तो तत् सर्वम एव, देखिए तीन शब्द निकल रहे हैं, तत् निकल रहा है, सर्वम निकल रहा है, एव। ऐसे शिलादीन संचय, शिला आदि, शिला आदि संचयम। तो देखिए ये हमारे पास तीन शब्द इसमें से निकल आए। ऐसे ही देखिए बहिर्निष्क्रमति, तो देखिए बहिर् जो शब्द है वो बहि ही होता है। हाँ में विसर्ग की मात्रा कहाँ से आती है? जो जो आगे का जी ये जो जब संधि हुई तो जो विसर्ग थे वो रा में परिवर्तित हो गए थे। अब जब अलग अलग करेंगे तो बही के जो जो रा में जो परिवर्तित हो गए थे विसर्ग, उनको फिर से बही को दे देंगे। ठीक है, तो बही निष्क्रमति। ठीक, ये हो गई हमारी संधि। और देख लेते हैं और भी कुछ शब्दों में आई है। हाँ आई है अष्ट शतांक, देखिए अष्ट शतांक ताम उपगतो अयम। देखिए कितनी जगह आई है, अष्ट में हुआ है, शतांक अलग हुआ है, ताम में हुआ है, उपगतः अलग हुआ है और अयम अलग हुआ है। ठीक है, जहां विसर्ग है और आ है वहां पे ओ की मात्रा और अवग्रह का चिन्ह लगा हुआ है। देखते जाइए, बहुत उदाहरण हमने समझा दिए संधि के आपको, है ना। अब तो आपको यहाँ पे भी समझ में आएगा कि ताम अलग निकालो तो उपगत अलग निकल गया। अब ओ की मात्रा क्या है, बोले ये विसर्ग से आई है, ये अवग्रह का चिन्ह आ की वजह से आया है। तो भाई ऐसे हमारा विग्रह हो जाता है कि अष्ट अलग निकाल दिया, शतांक अलग निकाल दिया, ताम में से जब भी ताम माँ निकालेंगे वो हलंत वाला निकलेगा, व्यंजन हलंत की तरह अलग निकल जाता है, उसका स्वर पीछे वाले शब्द में जुड़ जाता है। तो माँ में छोटे ऊ की मात्रा उपगता में जुड़ गई और ये अयम हो गया। ठीक है, तद उदरे, तो तत् कैसे बना, द जो हमारा होता है वो किससे बनता है, त से, जशत्व संधि में। तो तत् हो गया और जो छोटे ऊ की मात्रा है वो हो जाएगी उदरे। पार्श्वस्थ ग्रामे, पार्श्वस्थ ग्रामे, तो पार्श्व स्थित ग्राम अलग कर दिया, तो पार्श्वस्थ अलग किया और ग्रामा अलग कर दिया। क्षणेन एव, तो क्या बन जाएगा, अ और ए का मेल होगा तो इसीलिए ये ऐ की मात्रा क्षणेनैव बन गया। ज्वालाम दिनरंतः, तो क्या हो गया, यहाँ पे आएगा उदगरंतः। ठीक है, तो ज्वालाम उदगिरंतः, ज्वालाम शब्द फलम की तरह अलग निकाला और मां में से छोटे ऊ की मात्रा निकाल के क्या बन जाएगा ये उदगिरंत। ठीक है, ये हमारी संधि हो गई। सामासिक पद कौन से हो गए, भूकंप विशेषज्ञ। भूकंप विशेषज्ञ कौन होते हैं, बोले भुवन कंपन रहस्य स्यम ये जाति। जो भूकंप भुवः भू यानी हमारी जो पृथ्वी होती है उसके कंपन के रहस्यों को जानते हैं उनको भूकंप विशेषज्ञ कहते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, बहुव्रीहि समास।
बहुव्रीहि समास। भाई क्योंकि ये किसका अर्थ बता रहे हैं, ये वैज्ञानिक का अर्थ बता रहे हैं ना, कि वैज्ञानिक ही तो होते हैं, भूकंप विशेषज्ञ हुए, वैज्ञानिक हुए, तो किसी तीसरे का अर्थ बता रहे हैं। अब ऐसे ही क्या यहाँ लिखा, यहाँ ये विग्रह पद लिखा हुआ है कि पृथिव्याः गर्भ। कैसे पहचाना हमने? क्योंकि पृथ्वी शब्द में हमने देखा कि इसमें हमारी षष्ठी विभक्ति लगी है, जो क्या कह रही है, पृथ्वी का गर्भ या पृथ्वी के गर्भ। तो काकी के का अर्थ आ रहा है। जब इसका समस्त पद बनाना है तो इसकी विभक्ति का कर दो लोप, तो क्या बन जाएगा, पृथ्वी, और पीछे वाला शब्द जोड़ दो तो क्या हो गया, पृथ्वी गर्भे। ठीक है, तो ये हमारा कौन सा हो जाएगा, सप्तमी। ठीक है, ठीक है, पृथिव्या गर्भ यानी पृथ्वी के गर्भ में, तो ये हमारा कौन सा षष्ठी का लोप हुआ ना इसमें, तो षष्ठी तत्पुरुष समास। और इसमें कौन सा हुआ था हमारा, बहुव्रीहि समास। ठीक, आगे देख लेते हैं, प्रकृति और प्रत्यय देख लेते हैं इसमें कि उपेत्य में कौन से हमारे उप, इसमें हमारे उपेत्य में उप, इसमें हमारी वो उपसर्ग है, ई प्रकृति ल्यप प्रत्यय हो गया। ठीक है, आगत्य में आ, इसमें हमारा उपसर्ग हो गया, गम धातु हो गई और ल्यप प्रत्यय हो गया। ठीक है, अब इसके बाद देखते हैं विदारे में हमारा वी उपसर्ग हो गया, दृ इसमें हमारा धातु हो गई और ल्यप इसमें प्रत्यय हो गया। उगिरंतः में उत, उत इसका उपसर्ग है, गिर धातु है और शत प्रत्यय है इसमें, शर्तृ प्रत्यय, शर्तृ प्रत्यय होता है। ठीक है, शत नहीं होता, शर्तृ होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से ये हमारी क्या हो गए, प्रकृति प्रत्यय हो गए। भूकंप विशेषज्ञ में भुवः कंपन रहस्यम ज्ञातरः, पर्याय शब्द आ गया है कि भूकंप विशेषज्ञ किसको कहा जाता है, कि जो भुवन कंपन के रहस्य को जानता है। खनिज क्या होते हैं, उत्खननात् प्राप्तम द्रव्यम, यानी उत्खनन से, खनिज किसको कहता है कि खनन से जो जन्म हो। खनिज शब्द कैसे बना है, खन, खन का अर्थ होता है खुदाई करना और जा से हुआ जन्म होना। खनिज खनन से जिसका जन्म हो, तो वही लिखा है उत्खननात्, उत्खनन से प्राप्त द्रव्य जो होते हैं वही उनको खनिज कहा जाता है। अब कह रहे हैं कथ्यति, कथ्यति किससे बना है, <clears throat> उत्तप्तम करोति। अब इसमें लिखा है क्वथ्यति, क्वथ्यति है, क्वथ्यति का होता है उत्तप्तम, तपाना है, उत्तप्तम करोति। ये देखिए वा लिखा हुआ है इसमें, ये जो वा लिखा हुआ है ठीक है, तो इसका अर्थ क्या हुआ कि जो तपाती है, कथ्वती, ठीक है, तो इसका होगा उत्पतनम करति। विदारे का होगा विदीर्णम कृत्वा या तोड़ती हुई, भित्वा संत्रोटय यानी तोड़ती हुई। पार्श्वस्थ ग्रामे यानी निकट स्थित ग्राम, तो निकटस्थ ग्राम, समीपस्थ ग्राम। आगे देख लेते हैं पर्याय। उदर को किसको कहते हैं? पेट को कहते हैं, कुक्षौ भी कहते हैं उसको। समाविशंति का होता है जिसमें समावेश हो, यानी अंतः गच्छन्ति यानी जिसके अंदर समाविष्ट हो जाए, समाहित हो जाए, उसके अंदर चली जाए, तो अंतः गच्छन्ति। अब कह रहे हैं उद्गिरंतः, उद्गिरंतः का यानी प्रकट करना, उद्गारित करना, है ना। पर्वतानाम, ठीक है, पर्वतानाम किसको कहते हैं? शैला नाम को भी कहते हैं। भूकंप, भूकंप का एक पर्यायवाची पृथिव्याम कंपनम जाता, पृथिव्या के कंपन से जो जन्म हो वो भूकंप होता है। नेहंते का अर्थ होता है म्रियन्ते, है ना, म्रियन्ते या यह ये भी लिख सकते हैं आप मृतन्ते, ठीक है, मृत्यन्ते भी लिख सकते हैं, म्रियन्ते भी कर सकते हैं, या ये म्रियन्ते ये भी लिख सकते हैं, ठीक है, यानी मृत्यु हो जाना। ठीक, आगे देख लेते हैं विपर्याय भी देख लीजिए, उल्टे शब्द जैसे बहि, बहि का अर्थ हुआ बाहर, तो अंतः यानी अंदर। क्षण ही नैव का हो गया क्षण भर में, तो सुचिरेणैव यानी देर दूर देर तक। ग्रामम का उल्टा नगरम हो जाएगा। अग्नि का अर्थ उल्टा जलम हो जाता है। कंपन का अर्थ होता है स्थिर, कंपन यानी कांपना तो स्थिर हो जाना। सर्वम एव सभी ही, तो एक ही, तो एकमेव। नेहंते यानी मर जाना या मृत्यु हो जाना, तो जन्यन्ते यानी जन्म हो जाना। जैसा कि अब हम bhukamp vibhishika जो पाठ पढ़ रहे हैं उसका अब हमारा केवल एक पैराग्राफ और रह गया है, उसको भी अब हम पढ़ लेते हैं कि उसमें क्या बताया गया है। कहते हैं कि यद्यपि, यद्यपि जबकि देवः प्रकोपो, है ना, कह रहे हैं कि देव, देव यानी प्रकृति के द्वारा, प्रकोप यानी देव के द्वारा ये प्रकोप भूकंपो नाम, है ना, ये जो भूकंप है क्या है, देव का प्रकोप, यानी ये समझते हैं कि ये ईश्वर का प्रकोप ही होता है, है ना, दैव का प्रकोप होता है या प्रकृति का कोप यानी क्रोध ही होता है जो भूकंप के रूप में निकलता है। कहते हैं तस्यो, कह रहे हैं तस्य तस्य उपशमन, उपशमनस्य, उसके उपशमन का, आप कहो कि उसके शमन का या उसके शांति का या उसके निराकरण का को अपि स्थिर उपाय न दृश्यते, कि उसके शमन का, उसके को शांत करने का कोई भी स्थिर उपाय नहीं दिखाई देता है, न दृश्यते, ऐसा कोई अब मतलब उसका कोई निराकरण नहीं दिखाई। भाई भूकंप है, ये तो प्रकृति प्राकृतिक आपदा है, प्रकृति की हलचल है, है ना, इसका कोई स्थिर, हमें स्थिर कोई भी निराकरण नहीं दिखाई देता है। प्रकृति समक्षम, प्रकृति के समक्ष अद्यापि, आज भी, बोले प्रकृति समक्षम अद्यापि, यानी प्रकृति के समक्ष, प्रकृति के सामने आज भी वैज्ञानिक गर्वतो मानवः, विज्ञान गर्वतो, विज्ञान से गर्व अपना सीना चौड़ा करने वाले, यानी घमंड में रहने वाले ऐसे मानव भी वामन कल्प एव बोने ही हैं। प्रकृति के सामने वैज्ञानिक विज्ञान गर्वित ये तो पता कर पा रहे हैं कि भाई तूफान आ रहा है, ये कर रहा है, लेकिन अगर आप चाहो कि प्रकृति से जो तूफान आ रहा है उसको आप वहीं पर रोक दो तो नहीं रोक सकते हो। यानी विज्ञान गर्वित मानव, यानी विज्ञान के जो घमंड में आज चूर है जो मानव, वो प्रकृति के सामने, प्रकृति समक्ष अद्यापि, आज भी प्रकृति के समक्ष वामन कल्प, वामन यानी होता है बोना, कल्प यानी शरीर वाला, बोने शरीर वाला है ही है। तथापि फिर भी भूकंप रहस्यज्ञ है, मतलब भूकंप का रहस्य जानने वाले कथयन्ति कहते हैं कि अब केवल उनके ये उपाय कर सकते हैं, भूकंप को नहीं रोक सकते हैं। सिर्फ क्या उपाय कहते हैं कि बहुभूमिक भवन निर्माणम ना करणीयम, कि बहुभूमिक बहुत मंजिलों के भवन निर्माण नहीं करना चाहिए। भाई उनके उससे जो हानि हो रही है उससे थोड़े से बचाव की चीजें बता सकते हैं कि बहुमंजिल इमारतें नहीं बनाना चाहिए। भाई ऐसा आप कहते हो सो कहते रहो, लेकिन आज मानने वाला कोई नहीं है। जितना सब लोग कहते हैं कि भूकंप से बचने के लिए बहुमंजिल इमारतें ना बनाओ, उतने ही आज के युग में बहुमंजिल इमारतें एक के बाद एक बनती जा रही हैं। क्या कहते हैं आगे, क्या कहते हैं कि तटबंध निर्माण, तटबंध का निर्माण करके यानी बांध बना करके वहन मात्रम यानी बहुत मात्रा में नदी जलम अपि न एकस्मिन स्थले पूंजीकरणीयम, यानी नदी जल को, नदी जलम अपि, नदी जल को भी न नहीं करना चाहिए, न एकस्मिन एक जगह पर, एक ही स्थले, एकस्मिन एक ही स्थल पर पूंजीकरणीयम नहीं इकट्ठा करना चाहिए। बांध बना दिया, नदी के जल का बहाव को रोक दिया, भाई अच्छी चीज है, लेकिन बहुत ज्यादा मात्रा में नहीं करना चाहिए, नहीं उस स्थिति में, अन्यथा असंतुलन वशाद भूकंपस्य संभवती, भूकंप संभव हो जाता है। भाई प्रकृति का संतुलन बिगड़ेगा तो भूकंप की स्थिति उत्पन्न होगी। वस्तुतः कहें कि शांतानि शांतानि एव, शांत ही पंच तत्वानि, ये जो पांच तत्व हैं वो शांत अवस्था में कैसे होते हैं, कौन कौन? क्षिति जल पावक गगन समीरा, यानी क्षिति जल पावक समीर गगन। क्षितिज यानी हमारा हुआ आकाश, जल हमारा, पावक हवा, ठीक है, समीर पावक अग्नि, सॉरी समीर हमारी वायु, और गगन यानी हमारा आकाश। क्षिति जल पावक गगन समीरा, ये हमारे कैसे, ये हमारे हो गए पांच तत्व, पृथ्वी, जल, वायु, आकाश और अग्नि। इनके मूल्य भूतलस्य, भूतल पर, भूतल के योग क्षेमाम्याम कल्पन्ते। योग क्षेमाम किसको कहा जाता है? योग क्षेमाभ्याम, योग, इनका योग कल्याणकारी होता है। यानी किसको होता है? योग क्षेम का अर्थ क्या होता है कि जैसे इन सभी चीजों से, जैसे वायु हो गई हमारे लिए जरूरी है, जल हो गया, अग्नि हो गया, ये सभी चीजें, इनका योग कैसा होता है? लाभकारी होता है। जब ये कैसे होते हैं? शांत अवस्था में हो, है ना, जब ये शांत अवस्था में हो तब ये सभी कैसे होते हैं? हमारे लिए कल्याणकारी होते हैं। लेकिन अशांतानी खलु, निश्चय ही देख अशांतानी, लेकिन जब ये अशांत हो जाते हैं, जब इनमें असंतुलन हो जाता है, तो कह रहे हैं तान्येव, तब ही महाविनाशान न महाविनाशम, महाविनाश उपस्थापयन्ति, उपस्थित हो जाता है, निश्चय ही महाविनाश उत्पन्न हो जाता है। तो ये हमारा ये पाठ पूरा bhukamp vibhishika आपका हो गया। अब हम चलते हैं इस पर लास्ट पैराग्राफ में कौन कौन से शब्द आए, जैसे यद्यापि में यदि अपि से मिला, तस्य उपशमनस्य में देखिए तस्योपनस्य में तस्य अलग निकाल दीजिए और उपनस्य ओ की मात्रा अब यहाँ पर अ और उ में टूट जाएगी। अब आप कहोगे क्यों यहाँ पे क्यों ओ की मात्रा, अभी तक तो आप कह रहे थे कि ओ की मात्रा विसर्ग के स्थान पे आती है। अगर विसर्ग के स्थान पे आ रही होती तो ओ की मात्रा के बाद ये अवग्रह का चिन्ह लगा हुआ होता, ठीक है। नहीं है चिन्ह तो समझ लीजिए इसको अ और उ में यहाँ पे गुण संधि हुई है, तो तोड़ दीजिए, तस्य अलग कर दीजिए, या में आ अलग निकाल दीजिए और उ को अलग, ओ को दो भागों में तोड़ दो, अ और उ में, ठीक। ये गुण संधि। को अपि, अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे ओ को हमने क्यों विसर्ग में तोड़ा, क्योंकि ये अवग्रह का चिन्ह कह रहा है ये विसर्ग से बना ओ, ठीक है, तो विसर्ग लगा दिया ओ की मात्रा के स्थान पे, अवग्रह चिन्ह आ को दर्शाता है। ऐसे ही देखिए कह रहे हैं स्थिरो उपायः, तो स्थिरः उपाय। अब यहाँ पर आपको देखने की बात यह है कि यहाँ पर विसर्ग क्यों लगाया गया, स्थिर उपाय में, स्थिर उपाय में विसर्ग क्यों लगाया गया, क्योंकि पहले तो हमने अ और उ से इसको अलग किया, लेकिन ये जो स्थिरो शब्द है इसमें विभक्ति लगी हुई है। जब कभी हमारे पास विभक्ति वाला चिन्ह आ जाए बीच में, तब हमें उसको प्रथमा विभक्ति में तोड़ना पड़ता है, तो हम कहेंगे स्थिरः उपायः, ठीक है। अब कहते हैं समक्षम अद्यापि, तो समक्षम फलम की तरह निकाला, माँ में से आ निकाला तो अद्य हो गया, फिर उसमें से आ अलग निकाल दिया तो अपि निकाल दिया, ठीक है। समक्षम यानी उसके समक्ष, अद्य यानी आज और अपि यानी भी, ये तीन शब्द इसमें से निकल आए। फिर देख लेते हैं बहन मात्रम, तो ये हो जाएगा ब्रहन, बृहत शब्द, बृहत शब्द माँ के होने से ये जो ता है वो नाम में परिवर्तित हो गया। जरा व्यंजन संधि उठा के देख लीजिए, एक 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 रोज पढ़ोगे तो जो संधि हम यहाँ पे बता रहे हैं आपकी रोज क्लियर होती जाएंगी। आप थोड़ा जाइए 10th class की ग्रामर में अपने में, और व्यंजन संधि के हमने उसमें दो आपके आने थे सिलेबस में, 2-3 लिखी हुई थी, हमने आपको 12-13 प्रकार बता दिए, सब प्रकार की व्यंजन संधि समझा दी। तो बृहन मात्रम कैसे माना, अपना बृहत मात्रम से, नदी जलम अपि, तो नदी जलम अपि तीन शब्द, नैकस्मम में बना न एकस्मिन। भूकंपस <coughs> भूकंपस संभवती, तो भूकंपस जो लिखा है, भूकंपस में जो सा है वो विसर्ग के स्थान पे सत्व संधि से आया, ठीक है। अब कहें तान्येव में तानी और एव से मिलकर तान्येव बन गया। आगे देख लेते हैं समास विग्रह कि योग क्षेमाभ्याम कह रहे हैं अप्राप्तस्य प्राप्ति योग, यानी देखिए योग क्षेमाभ्याम का अर्थ क्या होता है कि अप्राप्त, जो चीजें हमें प्राप्त नहीं है उनके प्राप्ति के योग को, है ना, उसको योग कहते हैं। जो प्राप्त नहीं है, भाई जल क्या हमारे अंदर अपने आप से है, हमारे अंदर अभी नहीं है, तो ये किसने दिया? ये पांचों जो तत्व हैं वो प्रकृति से हमें प्राप्त हैं, है ना। तो जो अप्राप्त हैं, भाई प्राप्त तो नहीं है हमें, पहले से हमें पानी हमारे अंदर आया, वायु, ये चीज़ हमारे अंदर कहाँ से आई है? प्रकृति से। तो हमारे लिए तो ये अप्राप्त है, उनका जो प्राप्त होता है वो योग होता है। प्राप्तस्य रक्षणम क्षेम, और जो प्राप्त की जब रक्षा करे उसको क्षेम कहा जाता है। ऐसी चीज जो हमारे लिए हमारे पास नहीं है उसकी प्राप्ति योग कहलाती है, और जो प्राप्त हो जाता है उसकी जब रक्षा करते हैं उसको क्षेम कहते हैं। ताभ्याम इति योग क्षेमाभ्याम, उसी को क्षेमाभ्याम कहते हैं। महाविनाश, इसमें कर्मधारय हो गया, इसमें हमारा बहुब्रीहि हो गया। ठीक, आगे देख लेते हैं प्रकृति करणीयम में अनियर प्रत्यय हो गया, क्री धातु में नीय शब्द जहां दिख जाए वहां अनियर प्रत्यय। निर्माय में वही देख लीजिए, या पीछे है तो ल्यप प्रत्यय है, नी उपसर्ग है, मृ धातु है, ल्यप प्रत्यय हो गया। पर्याय देख लीजिए, मानव को नर भी कहते हैं। उपशमनस्य का कहते हैं शांत करना जिसको, या निराकरण करना। ना करणीयम यानी अकरणीयम, जो नहीं करने योग्य हो। वामन कल्प का तो होता था वामन सदृश, वामन के जैसा। पूंजीकरणम का अर्थ होता है संग्रहित करना, तो पूंजीकरणीयम तो संग्रहणीयम। वस्तुतः यानी यथार्थतः, स्थले यानी थल क्षेत्र भूमि, निर्माय यानी निर्माणम कृत्वा निर्माण करके, समक्षम तो कहते हैं अग्नि पुरतः। ठीक है, स्थिर का उल्टा हो जाएगा अस्थिर, विपर्याय में चलते हैं। जलम का अग्नि, संभवती का असंभवती, उपाय का अनुपाय, स्थल का जले। ठीक है, अशांति का हो जाएगा शांति, करणीयम का हो जाएगा उपकरणीयम, और हमारा असंतुलन का हो जाएगा संतुलन। तो इस प्रकार से हमने अब अपने पाठ के अनुवाद और उसमें आने वाले शब्दों को देख लिया है और अनुवाद हमारा पूरा हो गया है। अब जबकि हमने अनुवाद आपको करवा दिया है, फिर भी आपका एक कर्तव्य ये बनता है कि आप जब ये पूरा आप देख लें, आप अनुवाद समझ लें, फिर खुद एक बार किताब उठाकर आप उसको खुद से उसका अनुवाद करने की कोशिश कीजिएगा, जिससे क्या होगा, जब एग्जाम में आपके सामने वो गद्यांश आएंगे और आप उनका अर्थ कर चुके हो तो आप वहाँ पर अटकोगे नहीं और उससे संबंधित प्रश्नोत्तरों को आराम से हल कर सकते हो। जब आपको पाठ का अनुवाद अच्छे से आ जाएगा, बार बार हम कह रहे हैं सीबीएसई ने पैटर्न अब इसलिए ऐसा बना दिया है कि सच में सीरियस जो बच्चे होंगे, जो सही में उस चीज़ में को ध्यान से पढ़ते हैं, वो उसमें टॉप करते हैं बच्चे। कैसे कि पहले क्या होता, पाठ हमें नहीं पढ़ना, श्लोक उसमें से 3-4 याद कर लो, अपठित एक श्लोक आएगा, श्लोक लिखे आएंगे, श्लोकों के थोड़े थोड़े अर्थ देख लो, वो लिखाएंगे, और फिर इसके बाद जो प्रश्न उत्तर दिए हुए हैं बस उनको रट लेंगे और लिखाएंगे। लेकिन उनने पैटर्न इसीलिए चेंज कर दिया, भाई अनुवाद सीखो, पढ़ो, अनुवाद पढ़ोगे तो उससे संबंधित प्रश्नोत्तरों को भी हल कर पाओगे आप। तो जैसा कि हम अपने bhukamp vibhishika का कल हमने सारे अनुवादों को पढ़ लिया था, जो हमारे पैराग्राफ थे, हमारे पाठ में क्या आया है, किसके बारे में बताया गया, ये सब हम कल पढ़ चुके हैं। तो अब हम अपने आते हैं पाठ्य पुस्तक में जो अभ्यास कार्य दी है उनको करते हैं। तो पहले क्रम में आता है एक पदेन उत्तरम लिखत। इसका मतलब होता है कि एक पद में उत्तर लिखिए। वैसे तो अब अपन सब लोगों को ये चीज़ बहुत अच्छे से पता हो चुकी है कि एक पद में क्या होता है, एक वाक्य में क्या होता है, है ना, किस प्रकार उत्तर दिए जाते हैं। तो ये देखिए, पहला हम प्रश्न पढ़ते हैं कि कस्य दारुण विभीषिका गुर्जर क्षेत्रम ध्वंसावशेषु परिवर्तिति, जिसका अर्थ हुआ कि कस्य यानी किसका या किसकी, दारुण विभीषिका यानी कठिन दुख भरी जो विभीषिका है, विपत्ति है, किसके द्वारा दारुण विभीषिका, किसकी जो दारुण विभीषिका है यानी दुख वाली विपत्ति है, गुर्जर क्षेत्रम यानी गुजरात के क्षेत्र को ध्वंसावशेष, ध्वंस होने के बाद बचे हुए अवशेष में परिवर्तित कर देती है। किसकी दारुण विभीषिका, किसके द्वारा, अर्थात आपको ये बताना कि किसके द्वारा गुर्जर क्षेत्र को विनाश की ओर ले गया। कौन होता है ऐसा? बोले वो भूकंप के द्वारा ऐसा हुआ था। किसके द्वारा हुआ था? भूकंप के द्वारा। तो हमें क्या करना है यहाँ पर, हम क्या करेंगे, ये जो कस्य शब्द है, हमारा प्रश्नवाचक शब्द है, इसी के स्थान पर सिर्फ हमें क्या लिख देना है, भूकंपस्य। क्या लिख देना है? भूकंपस्य। आपको जब एक पद में उत्तर लिखने के लिए कहेंगे तब सिर्फ आप ये वाला एक पद लिखेंगे। अब आप सोचेंगे तो फिर आपने यहाँ पे वाक्य क्यों लिखा? वो इसलिए लिखा है कि कई बार अगर ऐसी कंडीशन आ गई, ऐसी सिचुएशन आ गई कि आपको उसमें ये नहीं लिखा, उन्होंने लिख दिया कि प्रश्नानाम उत्तरम लिखत, यानी प्रश्नों के उत्तर लिखिए। फिर इसमें क्या करेंगे, आप कहेंगे हमने तो सिर्फ एक शब्द लिखना सीखा है, उसके बाद का हमें पता ही नहीं है कि कैसे लिखना है। तो फिर हम क्या करेंगे कि कस्य के स्थान पर भूकंपस्य लिखना तो वही एक पद का उत्तर ही है, उसी में आपका पूरा उत्तर हो जाएगा। तो पूरा वाक्य कहाँ से लाए? पूरा वाक्य हमारा कहाँ से आता है? हमारे प्रश्न में ही उपस्थित होता है। तो लिखेंगे भूकंप से दारुण विभीषिका गुर्जर क्षेत्रम ध्वंसावशेषु परिवर्तवती। बस हो गया आपका पूरा वाक्य का उत्तर हो गया कि भूकंप की जो दारुण विभीषिका थी उसने गुर्जर क्षेत्र को कैसा कर दिया, ध्वंसावशेष यानी विध्वंस होने के बाद, नष्ट होने के बाद जो अवशेष बचते हैं उस रूप में परिवर्तित कर दिया। चलिए तो अब हम दूसरे, तो आपको हमने दोनों तरीके बता दिए। एक पद में अगर आता है तो आप सिर्फ एक पद में उत्तर इस प्रकार लिखेंगे, और अगर वहाँ पर आपके प्रश्न पत्र में ऐसा एक पद नहीं लिखा हुआ हो और आपको उसको पूरे वाक्य में लिखना हो तो आप ऐसे लिख देंगे। ठीक है, चलिए तो अब दूसरा प्रश्न देखते हैं। कहते हैं कीदृशानि भवनानि धराशायिनी जातानि। कहते हैं कीदृशानि, कीदृश शब्द किसके लिए प्रयोग होता है, किस प्रकार के लिए। अब कीदृशानि, यानी फलम फले फलानी, यानी एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, ये प्रथमा विभक्ति द्विवचन बहुवचन का रूप है। कीदृशानि अर्थात किस प्रकार के, एक के लिए नहीं पूछ रहे हैं यहाँ पे, बहुवचन के लिए, मतलब बहुत सारी चीजों के लिए यहाँ पे पूछा गया है प्रश्न। कीदृशानि किस प्रकार के, भवनानि किस प्रकार के भवन, धराशायिनी जातानी धराशायी हो जाते हैं। किस प्रकार के हो जाते हैं? कहते हैं बहुभूमिया, बहुभूमानी, बहुत सारी जिसमें भूमियां हो, बहुत सारे जिनमें तल हो, जिनको हम अब इंग्लिश में क्या कहते हैं, मल्टी फ्लोर कहते हैं ना, कि एक फ्लोर है, दो फ्लोर है, बहुत सारे फ्लोर्स जिसमें होते हैं, हम कहते हैं ना वो मल्टीप्लेक्स बिल्डिंग हो गई। तो यहाँ पे भी क्या है, बहुभूमिकानी, बहुत सारी भूमियों के जो भवन होते हैं कैसे होते हैं, धराशायी जाता, धराशायी हो जाते हैं। किसके द्वारा? भूकंप के द्वारा। ठीक है, तो कीदृशानी शब्द के स्थान पे हमें क्या लिख देना है, ये लिखा हुआ है कीदृशानी, तो इसकी जगह पे हम सिर्फ लिख देंगे बहुभूमिकानी, और बस पूरा हमें यहीं से पूरा हमें उसका वाक्य मिल गया कि भवनानी धराशायिनी जातानी। ठीक है, एक पद में पूछेंगे तो सिर्फ आप इतना लिख देंगे बहुभूमिकानी, और अगर ऐसा एक पद नहीं लिखे तो वाक्य में आप किस प्रकार लिखेंगे, अपने प्रश्नवाचक शब्द के स्थान पे आप उसका सही उत्तर लिख देंगे और पूरा वाक्य आपको वही प्रश्न में मिल जाएगा। ठीक है, अब आगे चलते हैं। कहते हैं दुर्वार, दुर्वार जलधारा भी किम उपस्थितम। दुर्वार यानी होती है भयानक, भयानक जलधाराएं। भयानक जलधारा किसकी होती है? लावा की। जब ज्वालामुखी फटता है उसकी कैसी होती है, भयानक जो जलधाराएं होती हैं नदी की तरह बहती हैं, तो कहते हैं किम उपस्थितम, क्या उपस्थित कर देती हैं। दुर्वार जलधारा भी, अब इसका अर्थ आप क्या निकालेंगे, यहाँ पे क्या लिखा है, जलधारा भी ही, तो जो पीछे विभक्ति लगी होती है उससे हम उसका अर्थ निकालते हैं कि इसमें कौन सा चिन्ह आ रहा है कारक का, के आ रहा है, को आ रहा है, के लिए आ रहा है। तो अब आप जैसे बालक का या राम के तृतीया विभक्ति का बहुवचन देखेंगे तो क्या बनता है, रामा भी। भी शब्द किसमें आ जाता है हमारे, बालिका भी। बालिका शब्द का हमारा जब तृतीया विभक्ति में बहुवचन बनता है तब भी ही शब्द उसके पीछे लग जाता है, जिसका अर्थ क्या होता है, के द्वारा या से, से या के द्वारा। तो कहते हैं दुर्वार जलधारा भी, यानी भयानक जलधाराओं के द्वारा किम उपस्थित, क्या उपस्थित हो जाता है। तो दुर्वार जलधारा भी उनके द्वारा क्या होता है, महाप्लावन दृश्यम, यानी महाप्रलय का दृश्य उत्पन्न हो जाता है, है ना। महाप्रलय का दृश्य उपस्थित सामने हो जाता है, क्योंकि जब उसकी धाराएं बहती हैं तो उसके आसपास के जो नगर और ग्राम हैं उनको कैसे अपने अंदर बिल्कुल कैसे कहते हैं जैसे पेट में जैसे निगल लेते हैं, इस प्रकार गांव और शहर उसके उदर में कैसे हो जाते हैं, निगल जाते हैं, अंदर के अंदर चले जाते हैं।
ठीक है, तो हमें किम शब्द के स्थान पे क्या लिखना है? महाप्लावन दृश्यम। ठीक है, किम शब्द के स्थान पे। उत्तर लिखना बहुत आसान होता है संस्कृत में। प्रश्नवाचक शब्द हटाइए, उसके स्थान पे उसका जो मूल शब्द है, उत्तर शब्द है, उसको लिख दीजिए, आपका वाक्य तो उसी में ही मिल जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। कस्य उपशमनस्य स्थिरोपाय नास्ति। कह रहे हैं कस्य यानी किसका, उपशमनस्य, उपशमन का अर्थ होता है शांत करने का, उस पर काबू पाने का, उस पर नियंत्रण पाने का। काकी के का अर्थ हमने कहाँ से लगाया है? इसमें स्या लगा हुआ है, इसलिए हम बोल रहे हैं कि शांत करने का, नहीं तो शांत करने में कहते अगर यहाँ पे उपशमने लिखा हुआ होता है ना, उपशमनाय लिखा होता तो हम इसका अर्थ लगाते कि शांत करने के लिए। विभक्तियां हमने आपको क्यों पढ़ाई हैं, क्यों पता, ये जो शब्द रूप जो आपको पढ़ाए जाते हैं वो किस लिए पढ़ाए जाते हैं, जिससे आपको पता चले कि कहाँ पे कहना है राम को, और कहाँ पे कहना है राम का, और कहाँ कहना है राम के द्वारा, है ना। विभक्तियां भाई 21 रूप जो बनाए हैं वो क्यों बनाए हैं, इसीलिए तो बनाए हैं कि उनका सटीक आप अर्थ जान पाए कि इस ये कहना क्या चाह रहे हैं। तो कस्य, ये भी षष्ठी विभक्ति, यानी किसके, उपशमनस्य शांत होने का, स्थिरो उपाय नास्ति, स्थिर उपाय, स्थिर उपाय नहीं है। किसका नहीं है? तो कह रहे हैं दैवो प्रकोपो, देव के प्रकोप का, या भूकंपो, या भूकंप का। बोले उपशमनस्य स्थिरोपाय नास्ति। तो हमारा सही उतना उत्तर कितना हो गया, या तो आप देवो प्रकोपो लिख दो कि देव का जो प्रकोप होता है, या भगवान का जो, या प्रकृति का जो प्रकोप होता है, या गुस्सा होता है, उसको शांत करना, या फिर भूकंप हुआ, आपके ज्वालामुखी उद्गत हो गया, तो इनके क्या, इनका शांत करने का कोई स्थिर उपाय है? इनसे बस बचने के लिए हम तरीके ढूंढ सकते हैं, इनके लिए सावधानियां हम रख सकते हैं, लेकिन इनको स्थिर करने का या इनको शांत करने का या इनको रोकने का कोई उपाय नहीं है। ठीक है, तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा। इन दोनों में से कुछ भी आप एक लिख सकते हो, आपका उत्तर सही होगा। तो और लिखेंगे किसके स्थान पे? कस्य के स्थान पे, यदि आपको वाक्य बनाना हो तब। आगे चलते हैं। कीदृशाः, कीदृशा, अब देखिए यहाँ पे भी कीदृश शब्द का यहाँ पे बहुवचन का रूप, प्रथमा विभक्ति बहुवचन का रूप लिखा है। कह रहे हैं कीदृशाः प्राणिनः भूकंपेन निहन्यन्ते। कहते हैं कीदृशा, किस प्रकार से, प्राणिनः प्राणी जन जो हैं, भूकंपेन, जैसे रामेन कहते हैं तो इसमें भूकंप के द्वारा निहंते यानी मारे जाते हैं। किस प्रकार मारे जाते हैं प्राणी? तो बोले चींटियों की तरह मारे जाते हैं। तो क्या कहेंगे हम? विवशाह प्राणिना, क्या किस प्रकार? बोले विवश होकर, है ना। कीदृश किस प्रकार से? बोले विवशाह प्राणिना, विवश होकर प्राणी, बोले भूकंपेन निहंते।
मारे जाते हैं। किसमें? भूकंप के द्वारा। विवश प्राणी, क्योंकि उनके वश में कुछ नहीं होता है। किस प्रकार के हो जाते हैं? विवश हो जाते हैं। प्रकृति या भूकंप या कोई भी प्राकृतिक आपदा के सामने जो प्राणी होता है या मनुष्य होते हैं वो कैसे हो जाते हैं? विवश हो जाते हैं। विवश का अर्थ क्या होता है? जो चीज हमारे वश में ना हो, जिस पे हम कोई कंट्रोल ना कर सके। ठीक है, तो जो हमारा उत्तर होगा वो क्या हो जाएगा? विविशाह। अब इसमें हमारा बहुवचन का रूप क्यों लगाया? क्योंकि ये जो प्राणिनः शब्द है ये एक प्राणी की बात नहीं हो रही है, बहुत सारे लोगों के बारे में बात हो रही है। ठीक है, तो कीदृशः, अब यहाँ से भी हम हमेशा उत्तर का ध्यान कर सकते हैं कि हमें कौन सी विभक्ति लगानी है। जैसे कीदृशाह शब्द में बहुवचन लगा हुआ है तो ध्यान करिएगा इसका जब आप उत्तर लिखेंगे उसमें भी आपको यहाँ पे बहुवचन वाली विभक्ति का प्रयोग करना रहेगा। ठीक है, बाकी का आपको वहां से मिल ही जाएगा प्रश्न में से। तो इस प्रकार से ये हमारे एक पद में उत्तर हो गए हैं। अब हम आगे देख लेते हैं। अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि संस्कृत भाषाया लिखत। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे कोई कंडीशन नहीं लगाई उन्होंने, ये नहीं कहा है कि एक पद में लिखना है एक वाक्य में, उन्होंने सिर्फ क्या कह दिया, अधोलिखित प्रश्नों के उत्तरों को आप संस्कृत भाषा में लिखिए। ठीक है, तो अब क्या कह रहे हैं, यहाँ पे भी देखना आपको जो उत्तर लिखना है ना वैसे ही लिखना है, एक पद जैसे ही, बस कितना करना है कि वाक्य और बना देना है। वाक्य बनाना हमने आपको बताया ही है कि वहीं से मिल जाता है आपको जो प्रश्न होता है उसी में से। तो इसमें लिखा हुआ है समस्त राष्ट्र कीदृशे उल्लासे मग्नम आसीत। सारा राष्ट्र किस प्रकार, कीदृशे किस प्रकार के उल्लास में, किस प्रकार के उल्लास में मग्नम आसीत, मग्न था। जिस समय 2001 में गुजरात में भूकंप आया उस समय कौन सी तारीख थी? कहते हैं उस समय सारा राष्ट्र किसमें, बोले नाच, नृत्य, गीत, वादन, इन सब में व्यस्त था, इन सब में मग्न था। और उस समय पे 26 जनवरी 2001 में भूकंप में गुजरात में आया। भूकंप कहाँ आया? गुजरात में, कच्छ में। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है उत्तर लिखने के लिए, वही देखिए कीदृशे शब्द हमारा क्या है, प्रश्नवाचक है। प्रश्नवाचक शब्द प्रश्न में कौन सा है? कीदृशे, अर्थात हमें इसी के स्थान पे सही उत्तर लिखना है। तो समस्त राष्ट्र वैसे ही लिखा, कीदृशे के स्थान पे लिखेंगे हम नृत्य गीत वादित्राणाम, नाचने गाने और बजाने में बोले उल्लासे, उल्लासे मग्नम आसीत। ठीक है, नृत्य गीत वादित्राणाम उल्लासे मग्नम आसीत। बाकी देखिए ये पूरा यहाँ से ही मिल गया, मिल गया आपको। उत्तर कितना लिखना पड़ा, सिर्फ इतना, नृत्य गीत वादित्राणाम, नृत्य नाचने गाने और बजाने में क्या था, बजाने के उल्लास में, क्योंकि णाम शब्द है षष्ठी विभक्ति का बोध करा रहा है कि नृत्य गीत वादित्राणाम, नाचने गाने और बजाने के उल्लास में मग्न था। यहाँ पे मैं क्यों हमने बोला, क्योंकि इसमें सप्तमी विभक्ति लगी हुई है, है ना। जहाँ सप्तमी विभक्ति वहां पे मैं पे पर का अर्थ लगाएंगे, जहाँ पे षष्ठी विभक्ति वहां काकी के का अर्थ लगाएंगे हम, ठीक है। तो ये इसका उत्तर हो गया। इतना से देखिए, सिर्फ यहाँ पर भी वही एक पद वाला की सिचुएशन चली, ज्यादा कुछ ऐसा नहीं करना पड़ा कि आपको अलग से कुछ लिखना है, सिर्फ आपने की दृश्य के स्थान पे इसको लिख दिया, बाकी का पूरा वैसा का वैसा लिख दिया। भूकंप से केंद्र बिंदु कह जनपदः आसीत। भूकंप का या की या के सिया लगा हुआ है, काकी के का अर्थ लगाएंगे। भूकंप का केंद्र बिंदु कह यानी कौन सा जनपद था, कौन सा जनपद था, कहाँ पे आया था? कच्छ में, कच्छ जनपद था और भुज नगर था। अगर नगर पूछ लें तो भुज नगर बताएंगे, है ना, और जनपद पूछा है तो हम क्या कहेंगे? कच्छ जनपद था। तो आप कहेंगे भूकंपस्य केंद्र बिंदु, अब कह के स्थान पर आप लिख देंगे कच्छ जनपदः आसीत। भूकंप का केंद्र बिंदु कच्छ जनपद था। अब अगर यहाँ पे वो कहते थे कह नगरः आसीत, अब यहाँ पे अगर वो नगर कह देते तो आप क्या कहते, तो फिर यहाँ लिख देते आप भुज नगरम। क्या लिखते? भुज नगरम आसीत। ये सारी संभावनाएं हम आपको इसीलिए बता देते हैं क्योंकि अब ये जो पैटर्न है वो ऐसा नहीं रहा है कि ये 5 प्रश्न हैं तो इन्हीं में से आएंगे। पैटर्न अपना ऐसा हो गया है कि पूरा एक पैराग्राफ देते हैं और उससे संबंधित आपको प्रश्न उत्तर दे देते हैं। तो इसलिए इनके उत्तर आना जरूरी नहीं है जितना कि आपको इनको लिखना आना जरूरी है कि आप इस उत्तर कहाँ से और किस प्रकार बनाएं, ठीक है। तो हम आपको इसीलिए ये संभावनाएं भी बता देते कि हो सकता है कि जब पैराग्राफ आए तो उसमें वो नगर के बारे में पूछ लें, यहाँ पे उनने जनपद के बारे में पूछ लिया है तो इधर हो सकता है कि वो नगर के हिसाब से पूछ ले, तो आप भुजनगर लिखेंगे उसमें, ठीक है। आगे देख लेते हैं, पृथिव्याः स्खलनात् किम जायते। पृथ्वी के स्खलन से, देखिए यहाँ पे स्खलनात्, यहाँ पे आत यानी पंचमी विभक्ति रामात जैसा स्खलनात् लिखा हुआ है। पृथिव्याः, पृथ्वी के, पृथ्वी शब्द में हमारा षष्ठी विभक्ति लगी जिसका काकी के क्या अर्थ निकालेंगे। पृथ्वी के स्खलनात्, स्खलन से, खिसकने से, पृथ्वी की जब परतें होती हैं वो जब कैसी होती हैं, जब खिसक जाती हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर खिसकती हैं तो फिर क्या हो जाता है, तो बोले पृथिव्याः स्खलनात् महाविनाश दृश्यम जायते, तब महाविनाश का दृश्य हमारे सामने उत्पन्न हो जाता है।
है ना। क्योंकि जो हमारी पृथ्वी है देखिए परतों पे बनी हुई है, अब वहां से अगर एक परत खिसक जाएगी तो इसके ऊपर बनी हुई सारी चीजें तो वो अपने आप ही सब अस्त व्यस्त हो जाना, महाविनाश होना ही है, है ना। तो क्या लिखेंगे, पृथिव्या स्खलनात्, पृथ्वी के स्खलन से महाविनाश दृश्यम जायते, महाविनाश का दृश्य उत्पन्न हो जाता है, है ना। तो ये हमारा संस्कृत के उत्तर हो गए। अब दो और है इसमें, फोर्थ वाला हमारा चौथा आ जाता है, कहते हैं समग्रम विश्वम कई आतंकितः दृश्यते, सारा विश्व कई है, किसके द्वारा आतंकित दृश्यते, किसके द्वारा। अब देखिए कई शब्द में हमने किसके द्वारा शब्द कैसे याद ध्यान किया कि इसमें अर्थ हमारा द्वारा आएगा या किससे आएगा, क्यों? क्योंकि इसमें कई है, जैसे रामई ही शब्द में तृतीया विभक्ति बहुवचन में आता है रामई, तृतीया विभक्ति जब लगती है तो तृतीया विभक्ति का चिन्ह कौन सा आता है, से या के द्वारा। तो यहाँ पर समग्रम यानी सारा, विश्वम सारा विश्व, कई है यानी किसके द्वारा आतंकित दृश्यते, किसके द्वारा आतंकित दिखाई देता है, प्राकृतिक आपदा के। तो कहेंगे हम ये जो कई शब्द है उसके बदले में हम लिखेंगे, उसके स्थान पर हम लिखेंगे कि प्राकृतिक आपदा भी। अब आप एक बात सोच रहे होंगे कि इसमें तो कई शब्द लिखा हुआ है और इसमें हमारा भी ही लगा दिया, प्राकृतिक आपदा भी, तो क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि जो यहाँ पे प्रश्नवाचक शब्द है उसको बनाया गया किसके लिए, बोले पुल्लिंग या नपुंसकलिंगवाची के लिए, क्योंकि अभी उन्हें पता नहीं है कि उत्तर में स्त्रीलिंगवाची शब्द आएगा या पुल्लिंगवाची शब्द आएगा, इसलिए उन्हें नपुंसकलिंगवाची कई शब्द तृतीया विभक्ति का लगा दिया। अब लेकिन हमें पता है कि प्राकृतिक आपदा, अब अगर आप इसको लिखें, ये लिखा हुआ है प्राकृतिक आपदा, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए इस प्राकृतिक आपदा का अंत किससे हो रहा है, बड़े आ की मात्रा से, अर्थात ये हमारा कौन सा है, आकारांत यानी स्त्रीलिंगवाची शब्द है। तब अब इसको हम स्त्रीलिंगवाची जो तृतीया विभक्ति है उसके बहुवचन के रूप में लिखेंगे, क्योंकि प्राकृतिक आपदा एक नहीं होती है। बहुवचन का रूप भी क्यों लगाएंगे, क्योंकि प्राकृतिक आपदा एक नहीं होती है, बहुत सारी होती है, है ना। तो बहुवचन का रूप लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्राकृतिक आपदा भी, ठीक है, ये हो गया। केशाम विस्फोटैरपि भूकंपो जायते, किसके विस्फोट से भी भूकंप हो जाता है या उत्पन्न होता है, पैदा होता है। जन धातु यानी होने की, पैदा होने की, उत्पन्न होने का अर्थ का बोध कराती है। तो कह रहे केशाम, बोले किस में, बोले किसके द्वारा विस्फोट रहे, किसके विस्फोट के द्वारा भूकंपो जायते, भूकंप उत्पन्न होता है। तो किससे होता है? जब ज्वालामुखी पर्वत से निकलता है, है ना। तो क्या कह रहे हैं, ज्वालामुख पर्वतानाम, किसके विस्फोट से? ज्वालामुख जो पर्वत होते हैं जब उनमें विस्फोट होता है, जब ज्वालामुखी फूटता है, उससे भी भूकंप उत्पन्न हो जाते हैं। पर्वत पृथ्वी के स्खलन से भी भूकंप उत्पन्न हो जाते हैं, है ना। जब पृथ्वी की सतह के नीचे जो हमारे तल होते हैं वहाँ पे बड़ी बड़ी पाषाण शिलाएं होती हैं, जब वो आपस में, आप कहोगे पाषाण शिला, कल बताया था, पाषाण का अर्थ होता है पत्थर, शिला यानी हमारी जो पत्थरों की चट्टानें होती हैं उनको हम अपनी क्या कहते हैं, पाषाण शिला। ऐसे ही इसमें क्या लिखा है, ज्वालामुख पर्वतानाम, ज्वालामुखी पर्वतों के, पर काकी के का अर्थ लगाना था इसलिए इसमें षष्ठी विभक्ति लगाई। ज्वालामुख पर्वतानाम विस्फोटैरपि भूकंपो जायते, उनके विस्फोट से भी भूकंप होते हैं, उत्पन्न हो जाते हैं। तो ये इस प्रकार से देखिए हमारे प्रश्नोत्तर पूरे हो गए, एक पद में प्रश्नोत्तर पूरे हुए और हमने एक वाक्य में भी बनाना देख लिए। अब देख लेते हैं आगे, अब क्या लिखा है। अब उत्तर दे दिया, अब उनको प्रश्न बनाओ। अभी तो प्रश्नों के उत्तर दे रहे थे, अब अपन को उल्टा करना है। क्या, स्थूल पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत, यानी दिए हुए पद के जो रेखांकित पद है उनमें उनको जो दिए हुए हैं उनके स्थान पर क्या करना है, प्रश्न निर्माणम कुरुत। वहां पर आपको क्या करना है, प्रश्नों का निर्माण किया गया है। मतलब एक वाक्य दिया है, उसको अगर प्रश्न के रूप में पूछा जाए तो कैसे पूछोगे आप। जैसे क्या लिखा है, तो हमने आपको तरीका बहुत सिंपल बताया ही है कि जहाँ पे जो अंडरलाइन वर्ड होता है, रेखांकित पद होता है, उसको आपको क्या करना है, वह उसको सबसे पहले ये देख लेना है कि उसमें विभक्ति कौन सी लगी हुई है, कौन सी विभक्ति है, उसी विभक्ति का किम शब्द के, देखिए किम शब्द के हमने आपको जब प्रश्न निर्माण करना सिखाया है तो उसमें हमने आपको पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग, इन तीनों के हमने आपको रूप बता दिए हैं। और ये भी हमने आपको बताया था कि पुल्लिंग और नपुंसकलिंग में बहुत समानताएं होती हैं, केवल अंतर कितना होता है कि पुल्लिंग नपुंसकलिंग में जब हम रूप बनाते हैं तो उसकी आपको प्रथमा और द्वितीया, बस ये विभक्तियां अलग से याद करनी है। बाकी की तृतीया से सप्तमी तक के जितने भी रूप बनते हैं वो पूरे पुल्लिंग के जैसे बनते हैं। आपके स्त्रीलिंग के जरूर अलग से याद करने पड़ेंगे। तो अगर आपको बालिका शब्द के रूप याद हैं तो आपको ये जो किम शब्द के स्त्रीलिंग के रूप भी याद हो जाएंगे, बिल्कुल समान होते हैं, कोई अंतर नहीं होता उसमें, ठीक है। और यहाँ पे भी अगर पुल्लिंग और नपुंसकलिंग में बात करें तो जो नपुंसकलिंग के कितना रूप में परिवर्तन होता है, किम के कानी, किम के कानी, बस इतनी सी बात याद रख लीजिए, ये 6 रूप हो गए।
किम के कानी, किम एक वचन के लिए, के किम और के हो गया द्विवचन के लिए, कानी हो गया बहुवचन के लिए, फिर किम के कानी, बस इतना तो याद करना है। तो आपके नपुंसक लिंग के भी किम शब्द के रूप याद हो जाएंगे। यानी जितने भी प्रश्न बनते हैं हमारे इस प्रश्न निर्माण जो भी हो, जब भी हम करेंगे तो वो कहाँ से होगा, हमारे ये किम शब्द के शब्द रूपों से होगा, इसलिए उनको जरूर याद कर लीजिए। ठीक है, अब चलते हैं, पहला उत्तर कहते हैं कि भूकंप विभीषिका विशेषण कच्छ जनपदम ध्वंसावशेषु परिवर्तवती। भूकंप विभीषिका के से या उसके द्वारा विशेषण विशेष रूप से जो कच्छ जनपद है वो कैसा हो गया था, ध्वंसावशेषु परिवर्तवती, परिवर्तित हो गया। ठीक है, तो अब हमें किसके स्थान पे लगाना है, बोले ध्वंसावशेषु रेखांकित पद है, इसके स्थान पे हमें क्या बनाना है, प्रश्न निर्माण करना है। तो हम क्या करेंगे, भूकंप विभीषिका विशेषण कच्छ जनपदम वैसे ही लिखेंगे, परिवर्तवती वैसे ही लिखेंगे। अब यहाँ पे देखिए लास्ट में क्या लिखा है, एशु लगा हुआ है, तो किम शब्द का रूप लगा देंगे हम केशु। हो गया प्रश्न निर्माण, बन गया प्रश्न। ठीक है, याद है आपको, पता है कि यहाँ पे एशु लगा है तो यहाँ पे लगा दीजिए केशु। कस, वहां पे वैज्ञानिकस्य लगा हुआ है, भूकंपस्य लगा हुआ है तो लगा दीजिए कस्य, है ना। कीदृशानी लगा, जैसे लिखा है तादृशानी, है ना, कोई भी दृशानी आनी शब्द लगा हुआ है तो उसके स्थान पे कीदृशानी लगा दीजिए, किस प्रकार का। जैसे वैज्ञानिकाः कथयन्ति यत् पृथिव्या अंतर्गर्भे पाषाण शिलानां संघर्षणं कंपनं जायते, कि वैज्ञानिकों का कहना है कि पृथ्वी के अंतर्गर्भ में जब पाषाण शिलाओं का संघर्ष के द्वारा कंपन जायते, कंपन उत्पन्न होता है। सभी में जो अर्थ लगाया किससे, उनकी विभक्ति के द्वारा ही हमने उसको अर्थ बताया। कैसे कि जैसे कहते हैं यत यानी कि, पृथिव्याह पृथ्वी के षष्ठी विभक्ति लगी है, अंतर्गर्भे सप्तमी विभक्ति तो क्या है अंतर्गर्भ में, पाषाण शिलानाम पाषाण शिलाओं का षष्ठी विभक्ति है। तो जैसे रामाणाम बनता है ऐसे ही लिखा है पाषाण शिलानाम, तो ये पत्थरों की शिलाओं का संघर्षण, संघर्षेण यानी यहाँ पे रामेण तृतीया विभक्ति लग गई तो इसका अर्थ निकला संघर्ष के द्वारा कंपनम कंपन जायते उत्पन्न होता है। ठीक है, तो अब हम जब इसका प्रश्न निर्माण करेंगे तो अब किसके स्थान पे हमें लगाना है, बोले वैज्ञानिकाः। तो वैज्ञानिकाः शब्द देखें तो हम ये कौन सा रूप बना है, बोले ये बना है रामाः, राम शब्द वैज्ञानिक। अगर ये वैज्ञानिक अकेला आप देखें तो ये हमारा कौन सा है, बोले वैज्ञानिक जो शब्द है वो अकारांत है और कैसा है, पुल्लिंग है। ठीक है, अकारांत पुल्लिंग है तो अकारांत ही हम जो किम शब्द का लगाएंगे उसका किसका रूप लगाएंगे, बोले पुल्लिंगवाची किम शब्द का लगाएंगे। अब और उसमें विभक्ति कौन सी लगी है, बोले बहुवचन वाली, जैसे रामाह बनता है, बालकाह बनता है, बालिकाह बनता है बहुवचन में, तो यहाँ पे भी ये वैज्ञानिकाह बहुवचन का रूप बना है। तो किम शब्द का भी हम बहुवचन का रूप कौन सा लगाएंगे, बोले यहाँ पे भी हम कहेंगे के, क्या लगाएंगे, के। ठीक है, क्योंकि अगर नपुंसक लिंग में बनाते तब बनता हमारा कौन सा, किम के कानी, लेकिन यहाँ पे वैज्ञानिकाह लगा है तो कौन सा बनेगा, कह कौ के पुल्लिंग में। पुल्लिंग में प्रथमा विभक्ति कर किम शब्द के रूप देखेंगे तो कौन सा मिलेगा आपको, कह कौ के, तो बहुवचन का रूप लगा दिया यहाँ पे वैज्ञानिकाह के स्थान पे के। के कथयन्ति यत, कौन कहता है ऐसा कि पृथ्वी के अंतर्गर्भ में पाषाण शिला के संघर्ष से कंपन उत्पन्न होता है, कौन कहता है ऐसा, तो उत्तर आया वैज्ञानिका। प्रश्न निर्माण हो गया। बस देखिए कितना कितना परिवर्तन हुआ सिर्फ एक शब्द का। अब कहते हैं विवशाह प्राणिना आकाशे पिपीलिका इव नयन्ते। कह रहे हैं कि <clears throat> विवशा प्राणिना, क्या कह रहे हैं, विवश जो प्राणी होते हैं, आकाशे पिपीलिका इव निहन्ते, मतलब अकस्मात आकाशे कहेंगे कि अचानक से ही कैसे, बोले चींटी की तरह है। पिपीलिका इव, पिपीलिका किसको कहा जाता है, कहते हैं चींटी को, और इव का अर्थ हुआ प्रकार, चींटी के प्रकार मारे जाते हैं। ठीक है, तो बोले किस किस में मारे जाते हैं, तो कह रहे हैं विवशा प्राणिनः कुत्र या कस्मिन। ठीक है, किसी स्थानवाची शब्द की जब बात आएगी तो या तो हम कुत्र शब्द का प्रयोग करेंगे यहाँ पर, या फिर करेंगे कस्मिन। ठीक है, ये जो हमारा है स्थानवाची शब्द के लिए आता है। तो यहाँ पे क्या आकाशे, तो आकाशे जो शब्द है वो किसी स्थान की बात कर रहा है और उसमें सप्तमी विभक्ति लगी है। सप्तमी विभक्ति जहां पर होगी वहां पर या तो आप कस्मिन शब्द लगाएंगे या फिर स्थान के लिए कुत्र यानी कहाँ की बात आएगी। ठीक है, तो इस प्रकार से ये हमारे आपके तीन हो गए। अब आगे के हम आगे बढ़ते हैं। तो अब हमारा फोर्थ वाला कौन सा आता है, एतादृशी, इस प्रकार की, एतादृशी भयावह घटना गढ़वाल क्षेत्रे घटिता। एतादृशी यानी इस प्रकार की भयावह घटना गढ़वाल क्षेत्र में भी घटित हुई। ठीक है, तो यहाँ पर ये नहीं दे पाए हैं, अंडरलाइन नहीं है, हम आपको बता देते हैं कि हमें किस स्थान पर प्रश्नवाचक शब्द बनाना है। तो ये एतादृशी शब्द जो दिया हुआ है, इसके स्थान पर हमें प्रश्नवाचक शब्द बनाना है। कह रहे एतादृशी, इसी प्रकार की भयावह घटना गढ़वाल क्षेत्र में भी घटित हुई। तो अब जब एतादृशी हमने कहा है ना, एतादृशी, और आपको दृशी शब्द जहां पर दिख जाए और उसके स्थान पर आपको क्या बनाना हो, प्रश्नवाचक शब्द बनाना हो, तो कीदृशी लगा दीजिएगा, तो क्या हो जाएगा। और वो भी देखिए यहाँ पे, अब इसमें भी थोड़ी सी एक आपको ध्यान रखने वाली है। कैसे बोले, यहाँ पे एता यानी यहाँ पे ये स्त्रीलिंगवाची शब्द है, है ना, लता की तरह शब्द है, इसलिए कीदृशी हो गया, है ना। यहाँ पे कोई नपुंसक लिंगवाची शब्द होता कि तो उसमें हम के दृशी भी कह देते, कह दृशी भी लिख देते, पुल्लिंग के लिए कह दृशी हो जाता है ना। तो यहाँ पर जब स्त्रीलिंगवाची शब्द है इसलिए यहाँ क्या हमने क्या लगा दिया, कीदृशी, यानी किस प्रकार की भयावह घटना गढ़वाल क्षेत्र में हुई थी, तो उत्तर हमारा था एतादृशी, इसी प्रकार की। ठीक है, ये हमारा प्रश्न निर्माण हो गया। फिर कहते हैं तद इदानीम, अब यहाँ पे तद इदानीम लिखा हुआ है, इसको अगर तोड़ के पढ़ेंगे तो क्या बनेगा, तद इदानीम, फिर इसी प्रकार की भूकंप कारणम विचारणीयम तिष्ठति। तो कह रहे तद इदानीम, तो इस प्रकार भूकंप कारण पर विचारणीयम तिष्ठति, विचार करना चाहिए। तो अब यहाँ पे किसके नीचे लगी हुई है अंडरलाइन, इसमें नहीं टाइप हो पाया, लेकिन हम आपको बता देते हैं कि भूकंप कारणम, भूकंप कारण के लिए क्या करना चाहिए, विचार हमें करना चाहिए। तो यहाँ पर देख लीजिए कारणम शब्द में द्वितीय विभक्ति का एक वचन को रूप लगा हुआ है, तो यहाँ पर भी हम कौन सा शब्द लगा देंगे, किम। ठीक है, भूकंप कारणम के स्थान पे हम लगा देंगे किम, तो हमारा ये प्रश्न बन जाएगा। बोले तद इदानीम किम विचारणीयम तिष्ठति। ठीक है, तो ये इस प्रकार से हमारा ये प्रश्न निर्माण का भी प्रश्न हो गया। अब हम आगे देख लेते हैं आगे क्या करना है। भूकंप विषय, भूकंप विषय पर पंचवाक्याम इतम अनुच्छेदम लिखम। क्या लिखना है आपको, भूकंप विषय पे पंचवाक्य में एक अनुच्छेद लिखिए। अनुच्छेद को लिखना है। कई बार बच्चे निबंध और अनुच्छेद को एक ही चीज समझ लेते हैं कि निबंध भी वही होता है और अनुच्छेद भी वही होता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। निबंध का अर्थ क्या होता है, निबंध जिसमें बंधन ना हो, है ना। और अनुच्छेद एक क्या हो जाता है, एक सब चीज का सारांश मान लीजिए, है ना, उसको कुछ जैसे कुछ कहें गद्यांश के रूप में कुछ पदों में और लिमिटेड, ठीक है, बिल्कुल सीमित शब्दों में उस विषय को बता देना अनुच्छेद का कहलाता है। ठीक है, तो यहाँ पे जब आप 5 वाक्य की उन्होंने लिमिट दे दी है कि 5 वाक्यों में ही इसके बारे में बताना है, तो यहाँ पर हमें कुछ विस्तृत रूप से बताना नहीं, तो वो जहाँ पे विस्तार से नहीं बताया जाता है वो अनुच्छेद कहलाता है। ठीक है, तो अब हम देख लेते हैं कि पहला वाक्य, इसके लिए 5 वाक्य हमने आपके लिए बनाए कि पहले लिखा है भूकंप धराया भूकंप धराया विनाश लीला भवति, है ना। भूकंप से क्या होता है, धरायाह यानी धरा की विनाश लीला हो जाती है, है ना। फिर कहते हैं यदा धराया अंतः स्थितासु शिलासु संघर्षणं भवति तदा भूकंपम जायते। जब धरा के काकी के का अर्थ निकालना था तो इसलिए धरा शब्द में हमने षष्ठी विभक्ति लगाई। जब धरा के अंतः यानी अंदर स्थित बोले कि शिलाशु शिलाओं में स्थित शिलाओं में संघर्षणम भवति, जब संघर्षण होता है तदा भूकंप जायते, तभी भूकंप उत्पन्न हो जाता है। भूकंपस्येन या आएगा यहाँ पे भूकंपस्येन लिखा है, लिखेंगे आप भूकंपस्येन या भूकंपस्येन। देखिए ये पूरा थोड़ा सा गलत ही लिखा हुआ है, ठीक है, पेन तो होगा नहीं, ये कह रहे हैं भूकंपस्येन यानी भूकंप के द्वारा अपरिमित लावाराः धरातलात् निर्गत्य नदी वेगेन प्रवन्तः ग्रामेषु नगरेषु वा महाविनाश कुर्वन्ति। भूकंप के द्वारा, है ना, क्या कहते हैं, अपरिमित लावारा यानी अपरिमित रूप में, कोई उसकी सीमा नहीं है। परिमित का अर्थ होता है सीमित, लेकिन यहाँ कह रहे हैं अपरिमित यानी बहुत अधिक मात्रा में लावा धरातल से निर्गत्य निकलता हुआ नदी वेगेन प्रवणता, नदी के वेग जैसा प्रवाहित होता है, बहता हुआ जाता है, और ग्रामेषु नगरेषु व महाविनाशम कुर्वन्ति, और नगर और गांव का विनाश कर देता है। अतः अस्माभिः प्रकृति विरुद्धानि कार्याणि न करयाणि। अतः अस्माभिः, अतः हम सब लोगों को, हम सब लोगों के द्वारा प्रकृति के विरुद्धानि, उसके विरुद्ध कार्यों को नहीं करना चाहिए। बहुभूमिक भवन निर्माणम, देखो अब क्या क्या नहीं करना चाहिए कि बहुभूमिक भवन निर्माणम, बहुभूमिक मतलब बहुमंजिलीय बड़ी बड़ी इमारतें ज्यादा नहीं बनानी चाहिए, है ना। क्योंकि क्या होता है कि देखिए प्राकृतिक आपदाएं तो आएंगी, लेकिन उसके महाविनाश को कम करने के लिए हम कम से कम ये ऐसी बहुमंजिल इमारतें जब बना लेते हैं और उनमें लोग रहने लगते हैं, फिर जब कभी ऐसी चीज़ें आती तो क्या होता है, वो जो बहुमंजिल इमारतें हैं वो धराशायी हो जाती हैं और उनके नीचे सोचिए कितने जन लोग, सब जन धन सब चीज़ों की हानि हो जाती है, सब चीज़ दब जाती है, है ना। तो इसीलिए कहते हैं कि बहुभूमिक भवन निर्माणम नदी तट बंधन यानी बांधों का निर्माण, नदी तट का बंधन करना को कहते हैं, बांध बनाने को कहते हैं, ठीक है। <coughs> वृक्षाणाम कर्तनम, वृक्षों की कटाई को का कर्तनम न करणीयम, नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो इस प्रकार से ये हमारे भूकंप के लिए 5 वाक्य हो गए। तो जैसा कि अब हमने अपने 4 प्रश्न पहले वाले अभ्यास कार्य में कर लिए, तो अब हम चलते हैं अपने 5वें प्रश्न पर, जिसमें क्या कह रहे हैं, कोष्टकेषु दत्तेषु धातुषु निर्देशानुसार परिवर्तनम विधाय रिक्त स्थानानि पूर्यत। अर्थात कोष्टक में दिए हुए, जो कोष्टक में दी हुई हैं धातुएं, जैसे ये धातु दी है, अस दी है, क्री दी है, भू है, भू धातु है, प्रच्छ धातु है, सम धातु, विष धातु है, सम तो उपसर्ग है, विष धातु है। तो ये जो हमारी धातुएं दी हुई हैं उनको निर्देशानुसार, और बाद में ये निर्देश दे दिए, उस हिसाब से उनका परिवर्तन करके क्या करना है आपको, उनका सही रूप बना के इनमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। तो कहते हैं समय, ठीक है, क्या कहते हैं, समय भारतम उल्लासे उल्लासे मग्नम। ठीक है, कहते हैं कि उस समय भारत उल्लास में मगन कैसा था या है, है ना। अब यहाँ पे जो अस धातु है, अब हमें यहाँ पे मान लीजिए ये हमारा रिक्त स्थान है, ये सोचिए कि ये नहीं लिखा हुआ है हमारे पास, ठीक है। तो अब आप किस प्रकार से रूप बनाएंगे, पहले हम आपको रूप बनाना बताएंगे। ये तो हमने सिर्फ आपकी एक सहूलियत के लिए कि आप कभी स्क्रीनशॉट ले लेते हैं और आपके पास उसका आपका पूरा सॉल्यूशन आपके पास मिल जाए, इसलिए पहले से ही लिख देते हैं। लेकिन आपको हम बनाना जरूर बताएंगे कि कैसे इसमें परिवर्तन हुआ। अब उन्होंने कहा कि मग्नः के बाद क्या आएगा, तो उन्होंने कहा कि अस धातु है, अस धातु का लट लकार में बना दीजिए। और लट लकार में भी इसमें यहाँ पे नहीं लिखा है, इसमें प्रथम पुरुष एक वचन के रूप में इसको बनाना था, प्रथम पुरुष एक वचन, ठीक है, प्रथम पुरुष लट लकार में। तो अस धातु का बन जाएगा प्रथम पुरुष एक वचन में अस्ति। जैसे ति तह अंति लगता है, सी थह थ आमी आवह आमह, ये आपके रूप बनते हैं, आपको पता है लट लकार में, है ना, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष में। तो प्रथम पुरुष में अगर पहली लाइन देखी जाए तो क्या उसमें प्रत्यय जोड़े जाते हैं, ति तह अंति। तो प्रथम पुरुष एक वचन का जो प्रत्यय होता है वो क्या होता है, ति, तो वो हमारी अस धातु में जुड़ जाएगा, तो ये हमारा बन जाएगा अस्ति। क्या बन जाएगा, अस्ति। ठीक है, अब ऐसे ही कहा कि bhukamp vibhishika कच्छ जनपदम, कच्छ जनपदम, कुछ आज कुछ इसमें थोड़ा मिसप्रिंट लिखा ही हुआ है, वहां पे भी पहले वाले में मैं कुछ कुछ ऐसा लग रहा है कि कुछ कुछ लिखा है, लेकिन हम आपको ये चीज जरूर बता दें कि अस्थि कैसे बनाया। आगे जो आपके प्रश्न जो लिखे हुए हैं, रिक्त स्थान है, उनकी पूर्ति कैसे निर्देश के अनुसार करनी है। ठीक है, bhukamp vibhishika कच्छ जनपदम विनष्ट।
क्या कह रहे हैं कि भूकंप का जो विभीषिका विपत्ति है उसने क्या किया, कच्छ जनपद का विनाश विनिष्ट अब किया, विनाश कर दिया। तो अब करने की जो बात आएगी, उन्होंने क्या कहा है कि क्री धातु यानी इससे करने का अर्थ निकलेगा, उसमें आप इक्तवतु प्रत्यय जोड़ दीजिए। तो आपको पता है कि यहाँ पे जब जो इक्तवतु प्रत्यय जुड़ता है तो क्या हो जाता है, इसमें तवत जुड़ जाता है, है ना, कृतवत हो जाएगा इसका। अब कृतवत जब हो जाएगा तो उसमें उन्होंने एक कंडीशन और दे दी कि गीप प्रत्यय भी जोड़ना है। और गीप प्रत्यय आपको पता है कि गीप प्रत्यय जब किसी में जुड़ता है तो उसमें बड़ी ई की मात्रा लग जाती है। अब यहीं पे अगर टाप प्रत्यय होता तो क्या बन जाता है, यहाँ पे कृतवत जो शब्द है तो वो क्या बन जाता, कृतवता, ठीक है। लेकिन ये गलत होता तो उन्होंने टाप प्रत्यय नहीं दिया, उन्होंने कहा कि गीप प्रत्यय इसमें जोड़ दीजिए। पहले क्री धातु में इक्तवतु प्रत्यय जोड़िए जिससे बनेगा कृतवत, और उसके बाद उन्होंने कहा कि गीप प्रत्यय जोड़ो, तो गीप प्रत्यय में से क्या बचता है अकेला, ये इंगा का लोप हो जाता है, प का लोप हो जाता है, केवल बड़ी ई की मात्रा बचती है जो हमारी किसी भी धातु में जुड़ जाती है। तो हमारा सही शब्द क्या बनेगा, कृतवती, कि भूकंप विभीषिका। अब ये देखिए क्यों इसमें गीप प्रत्यय स्त्री प्रत्यय जुड़ा, बड़ी ई की मात्रा क्यों आई इसमें, क्योंकि ये भूकंप विभीषिका, विभीषिका शब्द ने यानी बड़े आ की मात्रा ने इसको स्त्रीलिंग शब्द बना दिया, इसलिए यहाँ पे स्त्री प्रत्यय भी जोड़ा गया, ठीक है। नहीं तो कृतवत अकेला भी, अगर यहाँ पे भूकंप अकेला होता तो यहाँ पे कृतवत शब्द भी हम लिख सकते थे, लेकिन उन्होंने कहा क्या कहा कि घी प्रत्यय भी जोड़ो, क्योंकि वहां पे जो भूकंप विभीषिका शब्द लिखा है वो स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है। अब कहते हैं क्षणेन एव प्राणिनः गृह विहीन, क्षणेन एव यानी क्षण में ही, एव का अर्थ क्या होता है ही, और क्षण का अर्थ होता है कुछ ही पल में, यानी क्षणेन एव क्षण भर में ही प्राणिनः प्राणियों को गृह विहीन घर से विहीन यानी बिना घर का कर दिया। अब करने की धातु है या गृह विहीन हो गए, होने की धातु का अब इसमें अर्थ बताना है, तो भू इनने धातु दे दी, उसका कौन से लकार में बनाना है, कह रहे लंग लकार में, अर्थात भूतकाल में। भूतकाल में भी कौन सा, प्रथम पुरुष का बहुवचन, ठीक है। अब आपको पता है कि आपने हमने भूत जो आपकी लंग लकार के आपको रूप सिखाए हैं उसमें कैसे बनता है आपका रूप, आ उसमें पहले आ जाता है, है ना। उसमें जो प्रत्यय जोड़े जाते हैं उसमें अगर हम देखें तो प्रथम पुरुष और बहुवचन का रूप क्या बनता है हमारा, अहतम त, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने कहा कि ये कौन सा लंग लकार का प्रथम पुरुष का बहुवचन बनाइए, तो हमारा क्या बन जाएगा आ, तो इसमें हमारा क्या हो जाएगा, पहले उपसर्ग की तरह लग जाएगा क्योंकि हर भूतकालिक क्रिया में अ पहले लिखता ही है, और उसका बहुवचन का रूप क्या बनेगा? अभवन। ठीक है, क्या बन जाएगा? अभवन। ठीक है, अब हम कहते हैं क्योंकि भू धातु के अगर आप रूप देखेंगे तो वैसे तो कहते हैं अहतम त, वैसे अगर भूतकालिक क्रिया में देखें तो जो प्रथम पुरुष जो होते हैं, प्रथम पुरुष एक वचन की अगर क्रिया देखें तो उसमें अह जुड़ जाता है, द्विवचन में तम जुड़ जाता है और इसमें तह जुड़ जाता है। त, सिर्फ तह नहीं, त अकेला। ठीक है, ये इसमें जोड़े जाते हैं प्रत्यय। लेकिन भू धातु के अर्थ, भू धातु के जो रूप है वो लंग लकार में थोड़े से अलग चलते हैं, यहाँ पे त ना आके ना लग जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो गया? अभवन हो गया। ठीक है, अब आप कहते हैं शांति, शांतानीन यानी शांत अवस्था में पंच तत्वानी पांचों तत्व भूतलस्य यानी भूतल के लिए, भूमि के लिए, पृथ्वी के लिए योग क्षेमाभ्याम यानी योग क्षेमाभ्याम होते हैं, होते हैं। इसका अर्थ होने में निकालना है, कैसे? क्योंकि भू धातु बता रही है कि इसमें होने का अर्थ आप लगाइएगा। अब उसमें भी रूप कैसे बनाना? बोले लट लकार का प्रथम पुरुष का बहुवचन बनाना, तो लट लकार में क्या बनता है? ती तह अंति। तो भू धातु का प्रथम पुरुष का बहुवचन क्या क्या बन जाएगा? भवंती। ठीक है, ये हमारा रूप बन जाएगा। अब कहते हैं मानवाह यानी मानव लोग। अब इसमें क्या हो जाएगा? पृच्छ धातु बोल रहे हैं यानी पूछने की बात बता रहे हैं। मानव लोग पूछते हैं कि बहुभूमिक भवनानि निर्माण करणीयम न वा, है ना। क्या पूछते हैं कि बहुभूमिक भवन निर्माण करना है या नहीं, है ना, करना है या नहीं। तो पूछने की धातु इसमें पृच्छ धातु है। अब पृच्छ धातु को क्या, कौन सा रूप बनाना है? कह रहे हैं प्रथम पुरुष का बहुवचन का रूप बना दीजिए। तो वही प्रथम पुरुष की लाइन आ जाइए लट लकार में, लट लकार में यानी वर्तमान काल की बात हो रही है। वर्तमान काल का बहुवचन की प्रथम पुरुष की लाइन क्या होती है? ती तह अंति। तो पृच्छ धातु हो जाएगी पृच्छन्ति। ठीक है, ती पृच्छति पृच्छतः पृच्छन्ति, तो पृच्छन्ति हमने इसमें लगा दिया लट लकार में प्रथम पुरुष का बहुवचन का रूप। अब कहते हैं यहाँ पे नदी वेगेन ग्रामा तद उदरे, नदी वेगेन, नदी वेग के द्वारा ग्रामा यानी जो गांव होते हैं, तद उदरे उसके उदर में क्या हो जाते हैं? बोले विष यानी होना, उसके अंदर समाहित होना। अब विष धातु में क्या क्या लगाना है, कह रहे पहले तो सम उपसर्ग लगाना है, तो ठीक है सम उपसर्ग लगा दिया। फिर उसमें आ उपसर्ग भी लगाना है, फिर उसमें क्या करना है, कह रहे विष धातु भी लगानी है। देखते जाइए अपन बिल्कुल इसी के जैसे उन्होंने क्रम दिया है वैसे ही हम इसको संधि के द्वारा बना लेंगे। तो सम में जब आ जोड़ोगे तो क्या बन जाएगा, बोले सम में जब आ जुड़ जाएगा तो ये हो जाएगा समा। यहाँ संधि हो गई, समा बन गया। अब ये विष धातु है, ये हमने समा कर दिया, फिर ये हो गया विष धातु हो गया, ठीक है, समाविश हो गया। अब इसके बाद क्या करना है, कह रहे हैं प्रथम पुरुष बहुवचन में, लेकिन कौन सा विधिलिंग लकार का जाना है। विधिलिंग, अब इसमें लट लकार नहीं है, लोट लकार नहीं है, लंग लकार नहीं है, इसमें विधिलिंग लकार का, और वो भी बहुवचन, ठीक है। तो उसमें हमारा जब बहुवचन का रूप देखें तो उसमें एयुहु प्रत्यय जुड़ जाता है। विधिलिंग लकार का देखिएगा आप, प्रथम पुरुष की लाइन देखेंगे, उसके बहुवचन में हमारी जो भी धातु होगी, तो जैसे समावेशी हमारी धातु बन गई, उसमें हमारा जुड़ जाएगा एयुहु, समावेयुहु, ठीक है, वेशयुहु, ठीक है, समावेशयुहु, ये बन गया हमारा। इस प्रकार से ये देखिए रिक्त स्थान की पूर्ति हो गई। अब आगे चलते हैं, सुनिए देखिए एक और बात हम आपको इसी के क्रम में बताना चाहते हैं कि जैसे ये क्रियाओं के अभी रूप बताए हैं, अब जैसे ये अपना 10th class का खत्म होगा, हम पहले 9th की ग्रामर शुरू करेंगे, क्योंकि 10th की ग्रामर हो गई थी और ये हमारा मानना है कि अगर जब तक आपको 9th की ग्रामर अच्छे से नहीं आई तो 10th की ग्रामर आपकी आधी आधी ऐसे ऐसे झूलती रहेगी। क्यों? क्योंकि बेसिक जो आपकी व्याकरण विधि है 10th class की बुक ग्रामर के लिए जो NCERT ने बताई है कि आपको व्याकरण विधि में से ही व्याकरण आएगी 9th और 10th के लिए, तो उसमें पता है कैसे पोर्शन दिया है कि जैसे संधि दी तो संधि में भी स्वर संधि 9th में के लिए बता दी है और 10th के लिए व्यंजन संधि है। तो भाई 10th की हम जब ग्रामर पढ़ा रहे थे तो हमने व्यंजन संधि से ही शुरू किया, लेकिन अब 9th की हम फिर से शुरू करने वाले हैं, तो जो बेसिक चीज़ें हैं वो सब अब वो सारी आपकी ग्रामर की 9th class में आएंगी। तो अब आप जो भी 10th class में पढ़ रहे हैं वो अपनी 9th 10th की ग्रामर बाद में करिएगा, पहले 9th की ग्रामर जरूर अच्छे से कर लीजिएगा। आप लोग कर चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर उसमें कोई डाउट है तो अब 9th की ग्रामर जरूर देख लीजिएगा, जिससे कि फिर जब आप 10th की पढ़ेंगे तो आपके लिए आसान हो जाएगी, ठीक है। तो ये जो आपके ये धातु रूप है, धातु रूप हमने अब 10th में नहीं करवाए हैं, लेकिन शब्द रूप और धातु रूप हम आपको 9th class की ग्रामर में करवाएंगे, ठीक है। ये चीज हम आपको बता देते हैं। अब संधि या विच्छेदम चा कुरुत, संधि और उसका विच्छेद कीजिए। अगर जहां संधि शब्द है तो उसको विच्छेद कर दीजिए, विच्छेद शब्द दिए हुए हैं तो उनको संधि कर दीजिए, ऐसा करना है। जैसे किंच, ठीक है, पर सवर्ण संधि नियम अनुसार करिए, मतलब एक आगे और पीछे के जैसे शब्द दिए हुए हैं उनके हिसाब से संधि करना है आपको। जैसे किंच दिया हुआ है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, पर सवर्ण संधि क्या कहती है कि ये जो हमारा च है, चा के पहले कोई भी पंचम वर्ण आए, यहाँ पे केवल चा की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे हर एक किस की बात कर रहे हैं, पहले अक्षर की, है ना, पहले अक्षर की बात कर रहे हैं कि यहाँ पे प्रथम अक्षर प्रथम वर्ण कौन सा दिया है, हर वर्ग का ये चा दिया हुआ है। चा के पहले अगर यहाँ पे अनुस्वार वर्ण दिया, अनुनासिक वर्ण दिया हुआ है, तो वो इसी के पांचवें अक्षर में परिवर्तित होगा। तो यहाँ पे देखिए ये क्या बन गया, किंच बन गया। अब यहाँ पर इन्होंने क्या दिया था, किंच शब्द दे दिया था, और यहाँ पे रिक्त स्थान में कह दिया कि क्या लगाओगे। तो कैसे हम याद ध्यान करेंगे कि क्या हो सकता है, बोले यहाँ पे की तो आ ही जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद जो ये यहाँ लिखा हुआ है, हम इसको पहले अगर यहाँ ऐसे ही लिख दें, ठीक है, और यहाँ पे चा लिख दें, तो अब हमें अपनी संधि, अनुनासिक जो संधि है उसका हमें नियम याद करना पड़ेगा कि ये जो हमारा यहाँ है वो कब आता है, जब यहाँ पर माँ होता है, किम और च, तो बन जाएगा किंच, ठीक है। ऐसे ही नगरंतु, अब देखिए नगरम और तु लिखा हुआ है इसमें, ठीक है, नगरम तु लिखा हुआ है। देखिए पहला वर्ण है त, ता वर्ग का पहला वर्ण ता ही इसमें पहला प्रथम वर्ण लिखा हुआ है। तो अब और इसके बाद इसके पहले आने वाला शब्द कौन सा है, माँ। तो यहाँ पर जो शब्द बनेगा तो ये माँ किसमें परिवर्तित हो जाएगा, ये न में परिवर्तित हो जाएगा, क्योंकि इसका पांचवा अक्षर त थ द ध न आता है। जैसे कि च छ ज झ य आता था, तो यहाँ पे किंच य आ गया, ऐसे ही त थ द ध न, तो ये क्या बन गया, नगरंतु, ठीक है। आगे देख लेते हैं, अनुनासिक संधि पढ़ी होगी तो आपको फिर वही देख लीजिए फिर से, विपनन विपंच विपनंच, ठीक है। तो विपनंच जो शब्द लिखा हुआ है, अगर आप इसको विग्रह करें, सुनिए पहले ज्यादा कुछ लॉजिक मत लगाइए, आप सीधे सीधे इसको अलग तोड़ के कैसे लिखेंगे, आप ऐसे लिखेंगे विपनन विपनन और इधर लिख दीजिए च, ये विग्रह कर दिया आपने। अब आपको ध्यान होगा कि यहाँ पे जो अनुनासिक संधि क्या कहती है कि ये जो वर्ण आया है वो किसके होने पे आया है, यहाँ माँ होता है तब ये हमारा पंचम वर्ण में बदल जाता है, ठीक है। तो माँ हमारा किस में बदल गया, हमारे इया में, तब यहाँ पे संधि के द्वारा ये आधा यहाँ आपको दिख रहा है, ठीक है। तो जब इसका फिर इस जो यहाँ जो हमने लिखा था उसको हम किस में कर देंगे, माँ में परिवर्तित, क्योंकि अगर हम अकेला इसको इसे ऐसा ही लिखा रहने देते विपणन ठीक है, विपणन ये लिखा रहने देते तो इसका कोई अर्थ निकलता नहीं तब, लेकिन जब इसको हमने इसमें माँ लगाया तभी ये हमारे फलम पुस्तकम नपुंसकलिंग शब्द बना, है ना। माँ लगाना, भाई हमें जब अलग करते हैं तो ये भी ध्यान रखना होता है कि जो अलग हो वो अपने अपने सार्थक शब्द हो। ऐसा नहीं है कि कुछ भी तोड़ के अलग लिख दो, विप अलग लिख दो, अन्न अलग लिख दो, माँ अलग लिख दो, चा अलग लिख दो। विग्रह का मतलब ये भी नहीं होता है भाई, शब्द भी निकलेंगे तो वो कैसे निकलेंगे, वो सार्थक निकलेंगे, उनका कुछ ना कुछ सही अर्थ निकलेगा, कहीं से भी कुछ भी तो नहीं तोड़ सकते हैं अपन, ठीक है। ऐसे ही देख लीजिए ये क्या लिखा है, किन्नू, किन्नू लिखा हुआ है, तो फिर से वही देख लीजिए, अगर हम ऐसे लिखें इसको किन्न, ये किन्न लिख दें और यहाँ पे इसका क्या लिख दें, किन आधा लिख दें और यहाँ पे नू लिख दें, तो नू तो इसका तो ये तो हमारा एक अव्यय हो गया, लेकिन ये जो किन शब्द है, किन कोई शब्द होता है नहीं होता है, क्यों होता है? तो बोले ये हमें ध्यान करना ही पड़ेगा कि ये माँ लिखा है, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा, ना नहीं आएगा, यहाँ पे माँ आएगा हमारा, ठीक है। पर सवर्ण संधि हमने उसी के ये उदाहरण अपने चल रहे हैं। ऐसे ही देखिए नगरंतु बना हुआ है, तो नगरन अलग पहले निकाल लीजिए, जैसे भुज नगरम, तो हम जैसे कहें भुज नगरन और तू अलग निकाल दीजिए, ठीक है, तू अलग निकाल दिया, तो भुज नगरन सही तो नहीं होगा, तो आपको ये ध्यान करना पड़ेगा कि ये जो त है, ता का मेल किसी चीज में हुआ होगा तभी तो ये ना बना हमारा, किस में हुआ ये, यहाँ पे जब माँ यहाँ पे अंत में आ जाता है तभी क्या होता है, आगे वाले वर्ण के अनुसार वो उसी के पंचम वर्ण में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। अगर चा होगा तो यहाँ बन जाएगा आगे वाला माँ, ता होगा तो ना बन जाएगा, यहाँ पे चा था तब भी ये बन गया। अच्छा ये यहाँ पे भी ये देखिए कौन से वर्ग का है, ता वर्ग का अक्षर है, ता वर्ग का अक्षर है तो भी ये ना बन गया, है ना। यहाँ पर सवर्ण देखिए संधि क्या कहती है कि आपके झल, जितने भी झल होते हैं, झल का अर्थ हो गया आपके ये जो पांचों वर्ग होते हैं, जैसे क वर्ग, ट, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और पा वर्ग, ठीक है। ये इनके पांचों पांचों अक्षर के पहले अगर माँ आए, इसके पांचों अक्षर का खा गा घा या, चाचा जा झा या, टाठा डा ढाणा, ताथा दाधा ना, पाफा बाबा माँ, इन ये कोई भी अक्षर दिए हुए हों और इनके पहले यदि माँ आता है तो वो इन्हीं वर्गों का पांचवा अक्षर बन जाता है। कि अगर का के पहले माँ आया होता तो ये जो माँ है वो एंगा में परिवर्तित हो जाता, चा के पहले अगर माँ आया होता तो वो या में परिवर्तित हो जाएगा आधे में, टा के पहले आएगा तो वो तो आधा णा बन जाएगा, ता के पहले आएगा तो आधा ना बन जाएगा, और पा के पहले आएगा तो फिर आधा माँ रहेगा ही। ठीक है, ये इसका परसवर्ण संधि का नियम हो जाता है। ठीक है, पर के हिसाब से सवर्ण ले आओ, पर यानी बाद में आने वाले, पर सवर्ण का अर्थ ही क्या होता है कि पर यानी बाद में आने वाले के हिसाब से सवर्ण अपना लेके आ जाओ, ये होता है पर सवर्ण। अब फिर से देख लीजिए यहाँ पे, तो यहाँ पे नगरम तु आपने देख लिया कि ये जो त है, त का मेल जब इससे माँ से हुआ होगा तभी तो ये नगरंतु बना हमारा। ऐसे ही संचय में देख लीजिए कि अगर हम इसको ऐसे निकालें सय और चय, है ना, तो जो य आया है वो किसके स्थान पे आता है, बोले च के होने पे माँ या में परिवर्तित हो जाता है, ता के होने पर जो ना होता है वो माँ में परिवर्तित हो जाता है। यहाँ पे भी देखिए कि जो ना है यानी ता वर्ग का अक्षर है, ना के होने पे ही माँ में बदला, च के होने पर ही ये माँ या में बदला, है ना, ता के होने पर ये माँ ना में बदला, है ना, ऐसे ही च के होने पर ये माँ या में बदला। ठीक है, ये इसका पर सवर्ण का नियम हो गया। आगे चलते हैं, विसर्ग संधि नियम अनुसार, विसर्ग संधि के नियम अनुसार लिख लीजिए। अब यहाँ पे फिर से देख लीजिए वो आ गया जो हमने आपको सत्व संधि, रत्व संधि, उत्व संधि ये सारी समझाई है आपको। तो यहाँ पे देख लीजिए ये तू जहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, और ये बीच में आपको स दिख जाए आधा, तो आधे सा कहाँ पे, आधा सा विसर्ग के स्थान पर आता है, तो विसर्ग के स्थान पे कौन सा आ जाएगा, विसर्ग और तू। ठीक है, जब इसको तोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, शिशवस, वस जो था वो क्या बन जाएगा, शिशवह, और तू अलग निकाल देंगे। ऐसे अब देख लीजिए ये क्या लिखा है, विस्फोटये रपि, तो विच्छेद करना हमने आपको सिखाया ही है हर उसमें, और फिर भी देख लीजिए कि विस्फोटई शब्द अलग निकाला और ये जो र बीच में आया है जो अपी में मिल गया है, अपी में र मिल गया तो रपी बन गया वो, ठीक है, तो उसमें से अपी हम बाहर निकालेंगे तो क्या बनेगा, विस्फोटर बन जाता है ऐसा। और जो आधा रा होता है वो किससे बनता है, बोले वो बनता है विसर्ग से। पीछे आने वाला आधा र आधा स जब साथ में जाता है तो किसके स्थान पे बनता है, संधि जब होती है तो आधा स ये वाला श आधा, ये वाला श आधा र, ओ की मात्रा और ये हमारा अवग्रह है, ये किसके स्थान पर आते हैं? विसर्ग संधि में हमने आपको बताए हैं, विसर्ग के स्थान पर आते हैं। ठीक है, जरा पढ़ लीजिएगा एक बार तो आपको और ये चीज क्लियर हो जाएगी। तो र के स्थान पे हमने विसर्ग लगाए और र में से अ निकाला तो क्या बन गया? अपि। ऐसे ही देखिए, फिर देखिए, फिर हमने भी कहा था ना कि ओ की मात्रा अवग्रह है, ये भी विसर्ग के स्थान पे आते हैं। तो सहस्त्रशः, ओ की मात्रा की जगह विसर्ग लगाया, अवग्रह की जगह अन्य लिखा। फिर से देख लीजिए, विचित्रो अयम, ओ की मात्रा अवग्रह, ओ की मात्रा के स्थान पे हमारा विसर्ग आएगा और अयम हम लिख देंगे। भूकंपो जायते, अब देखिए जहां पे, लेकिन ये जहां पे अलग अलग लिखे हुए हों और ओ की मात्रा लगी हुई हो, ठीक है, अब ओ की मात्रा लगी है लेकिन अ नहीं था इसीलिए अवग्रह नहीं लगाया। ये दो बातें पद अलग अलग हैं लेकिन साथ में लिखे हुए हैं, तो क्या हो जाएगा? भूकंपः जायते। ठीक है, ओ की मात्रा विसर्ग में परिवर्तित। वामन कल्प एव, यहाँ पे अलग अलग देखिए, वामन कल्प एव, यहाँ पे भी देखिए किसका लोप हुआ है? विसर्ग का लोप हुआ है। तो क्या करेंगे, जब इसका हम विग्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा? वामन कल्पः। देखिए एव के होने पर कल्पेव नहीं लिखा इन्होंने, कल्प एव लिख दिया। ठीक है, एव के साथ में होने पर इसके विसर्ग का लोप हुआ, लेकिन जब इसको अलग करेंगे तो वामन कल्प शब्द रामः की तरह अपने मूल रूप में आ जाएगा, अपने प्रथमा विभक्ति और मूल रूप में कैसे लिख देंगे उसको? वामन कल्पः। ठीक है, और ये हमारी इस प्रकार से क्या हो गई? संधि विग्रह हो गए। अब देख लेते हैं, क स्तंभ पदानि दत्तानि, ख स्तंभे विलोम पदानि तयो संयोग। यहाँ पर क और ख में अलग अलग लिखे हुए हैं आपके विलोम पद, लेकिन इसमें तो हमने आपके सही आंसर सामने ही लिख दिए, जिससे कि आप अपनी बुक में उनको देख लें कि संपन्नम का उल्टा हो जाता है विपन्नम, ध्वस्त भवनेशु का क्या हो जाएगा? नवनिर्मित, ध्वस्त हो गया तो नया बना हुआ, तो नवनिर्मित भवनेशु। निस्सरंती भी निकलता है तो प्रविशंति अंदर जाता है। निर्माय यानी बना हुआ तो विनाशाय यानी जो विनाशित हो गया, नष्ट हो गया। क्षणैनेव यानी क्षण भर में ही, तो उसका हो जाएगा सुचिरणेव यानी बहुत देर तक। अब देखना है, अब क्या बताना है, अब समानार्थक बताने हैं पद। क स्तंभ में के पदों के आपको ख स्तंभ में से समानार्थक पद ढूंढने हैं। तो पर्याकुल, पर्याकुल का क्या हो जाएगा, यानी चारों तरफ आकुल लोग, तो उनको उसको क्या कहते हैं, व्याकुल कहते हैं। विशीर्ण, विशीर्ण का अर्थ होता है नष्ट हो जाना, बिखर जाना, तो नष्टा शब्द उसका समानार्थक है।
कहते हैं उदगिरंती, तो क्या कहते हैं उदगिरंती यानी उगलता हुआ, तो हमारा उसका समानार्थक हो जाएगा प्रकटयंतः, प्रकट करता हुआ, उगलता हुआ, निकालता हुआ। विदार्य, विदार्य का अर्थ होता है विदीर्ण हो जाना, टूट जाना, तो उसका समानार्थक हो जाएगा संत्रुट। प्रकुपिताम, प्रकुपितम का यानी गुस्सा हो जाना, क्रोधित होना, तो क्रोध युक्ताम इसका समानार्थक पद हो गया। ठीक है, आगे चलते हैं। उदाहरण अनुसृत्य प्रकृति प्रत्यय विभागम कुरुतु। क्या करना है, प्रकृति और प्रत्यय का आपको विभाजन करना है। वैसे तो हमने हर उसके आपको जितने भी पैराग्राफ पढ़ा है उसमें तो करवा ही दिए हैं, इसमें भी दिए हुए हैं, तो इनको भी कर लेते हैं कि धृतवान शब्द दिया हुआ है, तो जैसे पहले उन्होंने कहा कि परिवर्तित दिखा हुआ है, तो उसको आप पूरा विग्रह करके लिखिए, कौन सा उसमें प्रकृति है, प्रत्यय है, ये सब बताइए। तो उसमें परि उपसर्ग है, व्रत धातु है, इक्तवतु प्रत्यय है और घीप भी एक प्रत्यय बड़ी ई की मात्रा का दिया हुआ है। ऐसे धृतवान, धृतवान शब्द में केवल धृ धातु है और इक्तवतु प्रत्यय दिया हुआ है। ये देखिए ये उपसर्ग है, ये चीज हम आपको बता दें, ये परि उपसर्ग है, वृत इसकी क्या है, प्रकृति, प्रकृति है ये, यानी मूल शब्द है। ये दोनों है प्रत्यय, इक्तवतु प्रत्यय और गीप प्रत्यय। नहीं तो आप सोचो कि परी भी उसकी प्रकृति है, परी उसकी प्रकृति नहीं है। यहाँ देखें तो ध्रि जो है वो उसकी प्रकृति है और ये इसका प्रत्यय है, इक्तवतु प्रत्यय है। हस इसकी प्रकृति है और शर्तरी इसमें हसन, तो अन जहां बचता है वहां हमारा शर्तरी प्रत्यय होता है, तो क्या बन जाएगा, हस इसकी प्रकृति और शर्तरी प्रत्यय। विशीर्णा में वी इसका उपसर्ग है। भाई आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे कि भाई उसमें ये बताइए कि भाई वी इसकी प्रकृति है या क्या है, तो हम बता दें वी इसका उपसर्ग है, श्री इसकी प्रकृति है, ठीक है। इक्त इसमें क्या है हमारा, इक्त इसमें प्रत्यय है, और बड़े आ की मात्रा लगी ना विशीर्णा, तो ये टाप प्रत्यय से लगाया है, ये भी प्रत्यय है और ये भी प्रत्यय है आपका, ठीक है। प्र इसमें उपसर्ग है आपका, चल इसकी प्रकृति है, क्योंकि इसमें क्या चलन अन लगा हुआ है ना, अन कहाँ से आता है, शर्ती प्रत्यय से आता है। चलन अति बड़ी ई की मात्रा कहाँ से आती है, गीप प्रत्यय से आती है, ठीक है। हस हत क्या लिखा है, हतः, तो हन इसमें धातु है, केवल ता शेष बचा है तो इक्त प्रत्यय लगा हुआ है, ठीक है।
ये हमारे प्रकृति प्रत्यय का भी विभाजन हो गया। ये इसलिए बता दिए कि आपको पता रहे कि ये दोनों प्रकृति हैं, ये दोनों उपसर्ग हैं, नहीं भाई मिक्स हो जाए सबका, कहें कि भाई कौन सा उपसर्ग था कौन सा प्रत्यय था पता ही नहीं चला, है ना। अब आगे बढ़ जाते हैं कि पाठात् विचित्य समस्त पदानि लिखित। ये हमारे क्या लिखे हैं, ये सामासिक समास विग्रह लिखे हुए हैं और पाठ में से चुनकर उनके ही हिसाब से समस्त पद लिखिए, यानी सामासिक पद लिखिए। जैसे महत चा तत् कंपनम, महान जो कंपन होता है उसको क्या कहा जाता है, महत कंपनम। वो किसमें लिखा हुआ है, हमारी पुस्तक में ऐसे ही चुनकर लिखना है। दारुण चासा विभीषिका, जो दारुण जैसी विभीषिका हो, यानी बहुत दुख उत्पन्न करने वाली जो विभीषिका हो, भयानक जो विभीषिका हो, उसको क्या कहते हैं, दारुण विभीषिका। ये समस्त पद हमारी बुक में दिया है, पुस्तक में। ध्वस्तेषु चा तेषु भवनेषु, भवन जो ध्वस्त हो गए हों उनको क्या कहते हैं, ध्वस्त भवनेषु, उसका समस्त पद ये बनेगा। कहते हैं प्राक्तेन चा तस्मिन युगे, कहते हैं ऐसे युग में, है ना, प्राक्तेन च तस्मिन युगे, कहेंगे कि युग में जो प्राप्त होते तो कहेंगे हम प्राग युगे, ठीक है। उसमें कहें महत चा तत् राष्ट्र तस्मिन, महान राष्ट्र है तो वो कहेंगे महान राष्ट्र में, तो उसका क्या आएगा, महद राष्ट्र, महद राष्ट्र साथ में मिलाया समस्त पद बन जाएगा हमारा महद राष्ट्र, ठीक है। ता का दा बन जाएगा और राष्ट्र हम उसमें लगा देंगे। महान जो महत शब्द है वो इसमें जुड़ेगा तो क्या बन जाएगा, महद राष्ट्र, ठीक है। इस प्रकार से ये हमारे हो गए, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में अपने एक नए चैप्टर को शुरू करेंगे, ठीक है। अपना 11th lesson प्राणेभ्यो अपि सुहृदय, ठीक है, इसको हम अपने नेक्स्ट वीडियो में शुरू करते हैं। इन अभ्यास कार्यों को हमने आपको पूरा करवा दिया। और अब ये एक चीज़ ऐसी है कि ये आप समास, इसको आप ये समझिए कि ये समास और समास विग्रह दिए हुए हैं, तो आप ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि इनका समास विग्रह भी ये होता है, ठीक है।